वेलकम बैग दोस्तों मैं के बिश्वकर में एक बैफिर साफ सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल डीवी आनलाइन शड़ी में स्वागत करता हूँ दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं कि रेलवे एक्जाम बहुत ही नजदीख है तो यहीं दोस्तों आप भी रेलवे ग्रूप D की तयारी कर रहे हैं तो आप हमारी इस वीडियो से साफ़े हमारी स्रीज से जोड़ना बिलकुन भूलेगा क्योंकि दोस्तों आने वाले हदी महात्यपॉर्ण शाबित होगी दोस्तों महात्यपॉर्ण इस बात के लिए साबित होगी क्योंकि यह यूद्ध कमिर्शन टाइमस की बुक हम लोग जो सॉल कर रहे हैं दोस्तों यह बुक में जितने भी रेलवे ने पिछले कुछ वरसों में एक्जाम कराए हैं जैसे सारे क्विशनों को यहाँ पर चैटर वाइ चैटर यहाँ पर दिया गया है तो दोस्तों हम लोग चैटर वाइ चैटर पर हैं और दोस्तों आपकोको बता पहले-पहले पूरा प्रियास रहे गा और पूरा अब यग पीजिए घ़िए ऐगा है PMना सिप यहने कि साज्य दारी साज्य दारी का दोस्तों आज हम लोग पार्ट वन पढ़ेंगा और इसी पार्ट से ही दोस्तों यह हमारा पुरूरा चेक्टर कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि इसमें टोटल 49 question दिये गए इस chapter में और 49 question हम दोस्तों एक ही वीडियो में cover कर लेंगे तो दोस्तों चलिए start करते हैं हम लोग आज का अपना पहला question तो पहला question दोस्तों हमारा ये रहा कि आपको जितने भी ये paper solve करवा जा रहा है जितने भी question solve करवा जा रहा है इन सारे question को हल सहित आपको PDF पर मिल जाएगा और दोस्तों यदि आपको किसी विकार कोई doubt या doubt हो तो आप मुझे वहां पर message कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप हमारे comment box में comment करके बता सकते हैं और यदि आपको कोई राय हो तो भी आप हमें comment box में comment करके बता सकते हैं तो चलिए दोस्तों start करते हैं हम लोग आज का अपना पहला question तो पहला question दोस्तों दोस्तों हमारा ये रहा यहाँ पे दोस्तों साजिदारी यानि की partnership का पहला question हम लोग पढ़ेंगे और 36 रुपए का लाब हुआ तो इसमें से वनिता का हिस्सा कितना होगा हमको ये बात बतानी है तो यहाँ पे दो बैठती हैं दोस्तों देख लीजेगा सबसे पहले ये हमने आर लिग दिया आर से हो गया रम्री और वी से हो गया वनिता हमने ये दोनों लोगों का नाम लिख अब रमी जो है 8000 रुपए लगाती है इस बैपार में तो हमने 8000 रुपए लगा लिख दिया और ये 8000 रुपए लगाती है दोस्तों कितना वर्स के अंत में कहा गया तो यानि कि एक वर्स के लिए लगाती है यानि कि 12 महीने के लिए ठीक है दोस्तों फिर बाद में वनित चार महीने के बाद шह भजा cyn Grape के 5-7 उस ब्यापार जुडयाती है तो मैं र zijn चार महीने बाद जुड़ेगी तो इनकी शाल भर तो टोल क्तने महें रही कैनी और टोटल रोका तो इन में से वनीता का हिस्सा कितना होगा हमको ये बात बतानी है तो दोस्तों यहां पे हम उनके लगाई गई पूंजी और उनका जो जितने समय के लिए पूंजी लगाते हैं वो इनको ऐसे अनुपात में लिख लेते हैं और इनका रेशियो निकालते हैं तो रेशियो देखो दोस दोस्तों हमारा दो अनुपात एक बन गया इनका रेशियो बन गया किसका रमड़ी और वनिता का हमको निकालना है वनिता का तो दोस्तों अब च्छती सो का लाग होता है तो यहां पे दो और एक का अनुपात बन गया दो एक तीन बराबर हो जाएगा दोस्तों हमारा च्छती हमारा सी के साथ क्या हो जाएक साथ बिलकुल राइट होजाएग्स अगने इसीldigt दोस्तों हम इसको बताते हैं रमडी का पूछा जाता तो यहां पे दो रिए गया है तो हम एक बराबर बारइस दो बराबर Ст्रा चॉ जाना कि यहां तो पूछा गया वनिता का हिस्सा कितना होगा तो वनिता के हिस्सा दोस्तों बारस होगा यानि कि आफसा नंबर हमारा वन का सी के साथ है question राइट होगा और अगला question देखते है हम लोग second number और second number question पर यहाँ पर दिया गया है कहा गया है कि A और B क्रमसा एक लाख और देर लाख रुपाई का निवेश करके एक कारोबार शुरू करते है 24 जा रुपाई के कुल लाव में से प्रते को मिलने वाला हिस्सा कितना होगा कितना ही आसान कुश्चन है यहाँ पे माल लिजे दो बेक्ती है एक A है और दूसरा यहाँ पे दोस्तों B है तो A जो है दोस्तों एक लाख रुपाई लगाता है तो हमने यहाँ पे एक लाख रुपाई लिख लिया फिर उसके बाद दोस्तों क्या होता है कि B कितना लगाता है भी 1.5 लाग रुपए लगाता है तो हमने यहाँ पे 1.5 लाग रुपए लिख लिए अब ये बात कहा गया है का निवेश करके एक कारोबार शुरू करते है 24,000 रुपए के कुल लाब में से प्रिते को मिलने वाला हिस्सा कितना है दोस्तों यहाँ पे समय का जिक्र नहीं किया गया है तो समय आप समझ लीजिएगा दोस्तों एक साल का या कितना भी समय मान लीजिएगा या भी नहीं मानना तो भी मत मानिया अगर आप दोस्तों एक साल का टाइम मानेंगे तो यहाँ पे बारा के धर भी multiply करेंगे बारा किधर भी multiply करेंगे तो बारा बारा आपस में वैसे भी cancel हो जाएंगे अगर एक वर्स कमानेंगे तो एक एक लिखेंगे तो उसका भी आपस में cancel हो जाएंगे कोई मतलब नहीं होगा तो हमको यह बार पर चल गई कुल मिला कि यहां पे हम देखें तो इनका ratio न हो जाएगा हमारा यह 24,000 के अब जब एक बराबर निकालेंगे दोस्तों तो पांच चौघ बीच पांच अथे चालीस यरीनि के 4800 के आ जाएगा एक बराबर 4800 के तो अब हमको निकालना किसका हिस्चा था दोस्ते तो प्रत्यक को मिलने वाला हिस्चा गयत कीज़े जब 11 का लेंगे तो दोस्तों यहाँ पे 48 में हम 3 तीन का मल्टिप्लाई करोगे दोस्तों 210-3000-800824 हो जाएगा तिन चौक 12 बारे दो 14 हागा जानि की यह बन क्वेक्ष्षों बन गया हमारा 14 Tyrone बन गया देखा जा तो पहला हिस्सा हमारा आ गया इतना और दूसरा हिस्सा आ गया हमारा इतना तो ये option match कर रहा है दोस्तों हमारा डी पे तो option नमबर देखें तो तू का डी के साथ ये question क्या हो जाएगा बिल्कुल right बन जाएगा और अगला question देखेंगे हम लोग third number question में कहा गया है कि 48,000 रुपए की राजकों दो भाईयों अनिल और आदित में 11,13 के अनुपात में बाटा गया है आदित का हिस्सा ग्यात कीजिए अब दोस्तों अनिल और आदित यहां पे देख लीजिए का दोस्तों यह तो अनिल हो गए और यह हो गए हमारे आदित हो गए तो इनका जो अनुपात बताया गया है 11,13 बताया गया है ठीक दोस्तों 11,13 तो 11,13 को जब हम add करेंगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा 13,14,14,14,24 बराबर आ जाएगा हमारा 48,000 आ जाएगा तो एक बराबर निकालेंगे तो 24,22,48 यानि कि यह नूद बजाएगा हमारा 2000 बन जाएगा जब एक बराबर हमारा बन गया 2000 हमको निकालना है आदित ह्सा तो आदित हैं पे कितना है दोस्तों यहна पे 13,13 तो 13 का हम नों पच्छों में मल्टिपलाई कर देंगे तो तेरा बराबर आ जाएगा तेरा दूना 26 यानि कि ये बन जाएगा 26,000 तो आदित्तिका हिस्सा दोस्तों आ गया 26,000 यानि कि देखा जाए तो आपसर नमबर हमारा यहाँ पे B के थातिए कुशन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला कुशन देखेंगे तीन के बाद दोस्तों चौथा नमबर कुशन पर हमारा दिया गया है कहा गया है कि A और B के पास कुल 300 रुपया है यदि A की रासी का 2 बटे 5, B की रासी के 8 बटे 26 के बराबर है तो B के पास कितनी रासी है हमको ये बात बताना है A और B के पांच ठोटल कितना है 300 रुपाय है कहा गया कि A के रासी का 2 बटे 5 तो 2 बटे 5 A के रासी का तो A के रासी का 2 बटे 5 में लिग दिया बराबर है किसके दोस्तों B की रासी के 8 बटे 26 के बराबर है 8 बटे 26 के बराबर है अब दोस्तों क्या करेंगे आप दोसे अगर इसको हम कट करें तो 4 टाइम में कर जाएगा अब अगर दोस्तों इसको और हम कट करें तो 2 टूर जा 4 2 थर्टीन जा 26 अब दोस्तों यहां पर हमारा क्या हो जाएगा cross multiply हो जाएगा तो तेरा का जब इधर उपर एक हैसे के समय लिए जब दो हुआ था तो तेरा एक अननम तेरा ए आ जाएगा और इधर जब मल्टिप्लाई करेंगे तो पांच दूना दस बी आ जाएगा तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ए बाई बी बन जाएगा हमारा तेन अपान थर्टीन तो फाइनली यह इसको हम लिख सकते हैं ए अनुपात बी बराबर लिख सकते हैं दस अनुपात तेरा लिख सकते हैं दोस्तों तो ये आ गया हमारा ए और बी का अनुपात निकल के आ गया दोस्तों क्या निकल के आ गया ए और बी का अनुपात जब ए और बी का अनुपात निकाल लिए तो बी के पास कितनी रास है तो अब दोस्तों हम इनकों क्या करेंगे add कर लेंगे 10 और 13 को add करेंगे तो हो जाएगा 23 बराबर ये हमारा हो जाएगा 2300 के तो एक बराबर आ जाएगा हमारा 100 के हमको निकालना है B का हिस्सा तो यहाँ पर B का हिस्सा है दोस्तों 13 जब 13 है हमारा वी का हिस्सा तो दोस्तों 13 इधर भी multiply करेंगे 13 इधर भी multiply करेंगे तो 13 एक अनम 13 13100 आ जाएगा तो finally वी का हिस्सा जो हमारा आ गया वो आ गया हमारा 1300 यानि कि आपसर नंबर देखें तो एक साथ और सी के बीच विभाजित किया जाता है एक को कुल राश में से तिहाई हिस्सा मिलता है और बी को और बी को बी को सी से तीन गुना हिस्सा मिलता है सी को एसे बारा सो कम मिलते हैं तो एका हिस्सा रुपियों में हमको ग्याद करना है तो देखते हैं दोस्ते सो कैसे हल करते हैं हम लोग यहांपर कुल्मला के बात ये कही गई है कि कुशिटिन में एक निश्चित धनरास नहीं पता है और वो धनरास को हमको A, B और C के बीट में विभाजित करना ठीक है A को कुल राश में से एक तिहाई हिस्ता मिलता है तो मान लीजिए दोस्तों अगर कुल राश रही होगी हमारी A को जो भी मिलेगा कुल राश का 1 बटे 3 मिलेगा ठीक है मान लेते हैं दोस्तों हमारा कितना रहा है यहाँ पे कुल राश हमने माना यहाँ पे हमने टोटल राश हमान लिया हमने X रही होगी या नहीं मानना आप X तो ऐसे भी कर सकते हैं लेकिन आपके सुविधा के लिए मैंने X कह लिया अब जो A को राश मिलेगी वो कुल राश का एक बटे 3 मिलेगी हमने A को कुल राश का एक बटे 3 कर लिया ठीक है फिर आगे आएक को कुल राश में से एक तिहाँ हिस्सा मिलता है B को C से 3 गुना हिस्सा मिलता है अब B को जो मिलेगा वो C से 3 गुना हिस्सा मिलेगा B को C से 3 गुना हिस्सा मिलता है C को A से 12.00 रुपए कम मिलते हैं तो सबसे पहले हम C को इस पॉइंट को पकड़ लेते हैं C को A से 12.00 रुपए कम मिलते हैं तो C को जो मिलेगा A से C को A से 12.00 रुपए कम मिलते हैं 12 रुपए कम कर दिया इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी आगे देखते हैं हम अब यहां पर और एक बात यहां पर का गए है कि B को जो मिलेगा C से 3 गुना हिस्ता मिलता है अब यह जो B को जो मिलेगा वो C से 3 गुना हिस्ता मिलेगा तो यह X बटे 3 माइनस का 12 सो यहां पर तीन गुना तो हमने तीन का गुना कर दिया अब दोस्तों जो तीन का गुना कर देंगे तो यह तीन से यह तीन अंदर जबाएगा तो कैंसल हो जाएगा तो यहां पर बच्चे का कुल मिला कि हमारा X और बारते श्टी सो बच जाएगा तो कुल मिला कि B बराबर हमारा इतना बन गया, ठीक है ना दोस्तों, अब question में क्या कहा गया है, कहा गया है कि अब अगर हम इं साही रासियों को adds करके total rise के equal कर दे, तो कही न कहीं से हमारा निकल आएगा, तो A का हिस्सा निकालना है तो एक हिस्सा हमने एक्स बड़े तीन मा बनाया था तो एक हिस्सा बड़े ही आसानी से निकलाएगा तो चलिए करके ट्राइ करते हैं दोस्तों यह तो जैसे कोईशन में कहा गया है कि टोटल राशी का एक तिहाई A को मिलता है जो C को मिलेगा वो A के हिस्से से 12 रुपए कम मिलेगा C को जो मिलेगा A के हिस्से से 12 रुपए कम कर दिया जो फिकरा B को मिलेगा जो B को मिलेगा वो C को जितना मिला है उसका 3 गुना मिलेगा B को तो हमने यहापे 3 का गुना कर दिया ठीक है तो दोस्तों अब अगर इन सब को हम आइड करें एकस बाटे 3 प्लस एकस बाटे 3 माइनस का 12100 फिर उसके बाद दोस्तों हमारा यहां पे आया है हमारा प्लस का एकस माइनस का 3600 बराबर जिसके हो जाएगा X के अब तोटल इन सब्सक्राशियों को add करके x total rest था इसके equal कर दिया अब अगर देखा जाये तो देखते हैं यहाँ पे यह हमारा हो जाएगा x बटे 3 x बटे 3 तो यह हो जाएगा 2 x बटे 3 हो जाएगा plus का 1 x बटे 1 हमने इसको भी मान लिया और यह x को इधर ले लेंगे तो यह minus का x बटे 1 हो जाएगा यह केवल ही x आप रखते जिएगा तब भी सही है चलिए थोड़ा समय इसको हटा करके आपको ऐसे लिखे दे रहा हूँ यहाँ पे यह बचा यहाँ पे x हमने एक सक दिया और यह x इधर आएगा तो minus का x हो जाएगा बराबर यह दोस्तों minus का 36 और यह यहाँ पे minus का 12 जब उधर दोनों जाएगे तो यहाँ पे हो जाएगा 4800 वो भी प्लस में आ जाएगा अब यह x और यह x कैंसिल हो जाएगे 24 तिर को यानिएnova 72 को सकते हैं दोस्तों 7200 हमको निकालना क्या था एक का हिस्सा यह तो कह रहा है एक हिस्सा कितना होगा अब अपसल नंबर हमारा यहांपर डी के साथ है क्या हो जाएगा उम्मेद करता हूँ दोस्तों आपको यह कोई राय हो तो आप मुझे अपनी राय भी दे सकते हैं चलिए अगला कोशन यहां पर हमारा च्छठा नंबर कोशन है यहां पर कहा गया है 21,150 को ABC के बीच बाटे जाते ह हैं यहांने कि 21,150 रुपया को A, B और C के बीच में बाटे जाते हैं A का हिस्सा B के हिस्से का 4 बटे 5 है और B का हिस्सा C के हिस्से का 3 बटे 4 है अपनी संबंधित धनरासियां प्राप्त करने के बाद C अपने हिस्से के कुछ धनरास A को देती है इस अंतरण के बाद A और C की धनरासी का अनुपात 7 अनुपात 9 हो जाता है C ने अपने मूल हिस्से की धनरास A को दी कितने दी हमको यह बात यहाँ पे ग्याद करना है अच्छा कोशन है थोड़ा सा इसको आप समझने का प्रयास करें चलिए इसको हम लोग हल करते हैं कैसे हल होगा मैं आपको करके दिखाता हूँ और अच्छा कोशन है थोड़ा सा समझने का प्रयास करें जैसा जैसा कोशन में कहेगा हम लोग वैसा इससे करेंगे और आसानिस इसका answer निकालेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले कहा है कि A, B, C के बीच में ये धन्राश को हमको बाटा जाता है A का हिस्सा B के हिस्से का 4 बटे 5 है अब यहाँ पे यह कहा गया कि जो A का हिस्सा होगा वो B के हिस्से का 4 बटे 5 है चार बटे पाँच है इसके B के हिस्से का हमने यह कर लिया तो यहां से अगर हम निकाले है तो यह बन जाएगा हमारा A by B बराबत चार बटे पाँच बन जाएगा यहां से A अनपाथ B या A B हमने निकाल लिया ठीक है? अगला पॉंइंट खा गया है B के हिस्से के प्षार बटे 5 अपि यहां से का आ गए और B का हिस्सा C के हिस्से का 3 प्प्टे 4 है B का हिस्सा जो होगा वो C के हिस्से का 3 बटे 4 है C के हिस्से का 3 बटे 4 हमने कर दिया यहां से B by C निकालेंगे तो यह बन जाएगा हमारा 3 बटे 4 यहां से यह निकल के आ गया है दोस्तों इतनी बात आपको अच्छे समझ में आ गई होगी अब यहां से अगर हम ABC का मान निकालें तो यह A अनुपात B का वैलू दिया गया है 4 अनुपात 5 और फिर यहां पे B अनुपात C का वैलू दिया गया है 3 अनुपात 4 हमको यहां से निकालना है A, B, C 4 ते ही 12 हो जाएगा 5 ते ही 15 हो जाएगा अब पान चोग 20 हो जाएगा यह अनुपात कैसे निकाले जाते हैं दोस्तों अगर आपको यह वीडियो ना समझ में आ रही हो तो आप हमारे रेशियो और प्रॉपरेशन का वीडियो मैंने चैप्टर पढ़ा चुका हूँ वहाँ पर पर आप जाकर और किसको पढ़ सकते हैं कुछ नहीं दोस्तों ये A का वैलू निकालना हो तो इसमेंसे दोस्तों क्या करेंगे हम ऐसा कर सकते हैं कि बाद में कहा गया है कि C अपने हिस्से के कुछ धनराश A को देती है इस अंतरण के बाद A और C की धनरास का अंद पास सातन पात नो हो जाता सी ने अपने मोल हिस्से की कितनी धनरास A को दी है तो कुल में लाकर करके हम यहाँ पे A और C की value निकाल लेते हैं इन सब को अगर add करेंगे तो 20, 10, 10, 14, 7, 47 टोटल आ गया इनका योग 47 तो अब हम क्या करेंगे यह 47 बराबर करेंगे तो 21,150 के equal कर देंगे दोस्तों जब यहाँ से 47 से जब इसको cut करेंगे एक बराबर निकालेंगे तो यह यहाँ से आ जाएगा हमारा 450 बार में पूरा पूरा कर जाएगा तो एक बराबर हमारा इतना आ गया अब हमको A का हिस्सा निकालना है दोस्तों तो A का हिस्सा निकालने के लिए 12 का multiply कर देंगे जब 12 का multiply करेंगे तो दोस्तों यहाँ से हमारा A बराबर आ जाएगा हमारा चवंवन सो आ गया अब यहां से दोस्तों हम किसका निकालेंगे सी का हिस्सा निकालेंगे तो सी बराबर भी निकाल लेते हैं तो सी में हम दोस्तों यह सी का हमारा वीज दिया गया है तो इस हम पैंतालिस में अनुपात 7 अनुपात 9 हो जाता है तो यहाँ पे देख लीजिएगा A की धनरास दोस्तों कितनी है 500 रुपई है हमने 500 रख दिया C की धनरास कितनी है यहाँ पे 9000 हमने 9000 रख दिया अब बाद में एक बात इसने ये कहा है कि C अपने हिस्से से कुछ धनरास A को देता है C जो है कुछ धनरास मान लिजिए C ने X रुपई है निकाल करके ये A को दे दिया तो C से X रुपई है कम होकर के A में जाके जुड़ जाएगा इनका अनुपात कितना हो जाता है 7 अनुपात 9 तो हमने इनका 7 अनुपात 9 रख दिया क्रास मल्टिप्लाइ करेंगे दोस्तों तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर आ जाएगा 9 0 0 9 0 0 9 4 36 और 9 5 45 3 48 तो यहाँ पर आ गया इतना और यहाँ पर प्लस का हमारा हो गया 9 X बराबर लगाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा 7 नहीं 63 और 3 0 और माइनस का 7 X हो जाएगा अब 7 X जब इधर आएगा तो दोस्तों 9 और 7 प्लस में हो जाएगे तो जुड जाएगे तो कितना हो जाएगा 9 1 10 6 16 16 बन जाएगा फिर यहाँ पर दोस्तों अब 63 यह हमारा 48,600 जाकर के हमारा यहाँ पर 63,000 से दोस्तों हमारा 63,000 से 48,600 माइनस हो जाएगा तो फाइनली दोस्तों हमारा यह जो माइनस होने पर जो भी आएगा वो बच जाएगा हमारा 14,400 सो बचेगा कितना बचेगा दोस्तों 14400 तो एकस बराबर निकालेंगे दोस्तों तो सूला 9344 और डबल ईरो एकस की value कितने आ गए दोस्तों 900 आ गई यानी कि हम को ये बात पता चल गया की यानी कि सी जुह है a को कितना देता है नो सो रुपए दिया है और टोटल सी का हिस्सा कितना था नौ हजार था तो नौ सो ये नौ सो कट जाएगा तो फाइनली आ जाएगा एक बटे दस आ जाएगा तो कुल मिला के सी द्वारा एक को दिया जाने वाला हिस्सा कितना आ गया एक बटे दस आ गया है यनि कि देखें तो हो जाएगा अगला कुशन देखेंगे दोस्तों और यहां पे साथों नमर कुशन हमारा दिया गया है कहा गया कि A, B और C एक ब्यापार में साज्यदार हैं जिसकी कुल पूझी 33,000 रुपया है उन्हें वर्स के अंत में 15,000 रुपय का लाव हुआ जिसे उनकी पूझी के अनपात में विभाजित किया जाना है लाव में से हिस्से के तावर पर A को 45 रुपय मिलता है A को दोस्तों कितना मिलता है 4500 रुपए मिलता है और B को 5500 रुपए मिलता है C को पूंजी ग्याद कीजिए C की पूंजी कितनी थी हमको ये बात बतानी है अब दोस्तों यहाँ पे A, B सबको तो पता होगे हमको C का नहीं पता है तो C का लाब अगर हम निकालें तो टोटल लाब कितना हो रहा है वर्ष के अंदे 15,000 रुपए के लाब से तो तो 55,000 और 45,000 जब जोड़ेंगे तो 6,000,000 तो ये जो C का निकारेंगे तो ये हमारा 15,000 रुपए से ये 10,000 हमारा A और B का घड़ जाएगा तो फाइनली जो C का आ जाएगा हमारा ये जो C का आ जाएगा यहां से आ जाएगा 5000 आ जाएगा C का कितना आ गया दोस्तों हमारा 5000 अब क्या करेंगे अब यहां पे हमको ये बताना है यहां पे कुशिन में कहा गया है कि C की पूंजी ग्याद करना है अब हमको पूंजी जब ग्याद करना दोस्तों अब इन तीनों का अगर हम अनुपात निकालें देख लेते हैं A, अनुपात B, अनुपात C A का था दोस्तों 45, 100 B का था दोस्तों 55, 100 C का था हमारा 5000 दोस्तों ये 2, 0, ये 2, 0, ये 2, 0 कट गए अब अगर इसको हम 5 से कट करें दोस्तों तो ये हो जागा 5, 9, 45 5, 11, 55 5, 10, 50 फाइनली जो इनका अनुपात आ गया है दोस्तों हमारा 9, 11, 10 बन गया ये किसका बन गया? A, B, C का अनुपात बन गया तो ये तो हो गया दोस्तों A, B, C का अनुपात हमको निकालना है यहाँ पर दोस्तों किसका वैलू निकालना है? यहाँ पर हमको निकालना है कोई मिलाकर कि दोस्तों हमको यहाँ पर निकालना होगा कहा गया C की पूंजी कितनी होगी तो ये पूंजी हमको निकालनी है तो हमको टोटल पूंजी हमको दी गई है सी का निकालना है तो सी बराबर टोटल पूंजी दी गई है 33,000 यहाँ पर बटे कर देंगे टोटल योग यहाँ पर कितना 11, 10, 21 39 तो यहाँ पर हो गया 30, 80 का निकालना है इसलिए सी का हिस्सा कितना है यहां पे दोस्तों दस तो दस का मल्टिप्लाई कर देंगे जब दस का मल्टिप्लाई कर देंगे दोस्तों तो हमारा यहां पे कितना बन जाएगा यहां पे बन गया हमारा दोस्तों कुल मिला करके यह जीरो से यह जीरो हमने कैंसल कर दिया और तीन से अगर इसको हम क कुशन देखेंगे दोस्तों और अगला कुशन हमारा यहां पे दिया गया है साथ के बाद हमारा दोस्तों देखें तो आठ नमबर कुशन यहां पे दिया गया है कहा गया कि दो करमचारियों अनीता और सरिता को प्रतिमाह 660 रुपए के कुल रास का भुकतान किया जाता है य को यहाँ पर बात बतानी है तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजेगा दो कर्मचारी अनीता और सरीता है तो हमने अनीता और सरीता लिख लिए फिर बात में कहा गया है कि कुल धन्रास 66 पर कुल रास का भुतन की जाता है यदि अनीता को सरीता की रास का अनीता को सरीता की रास ही हमने आपे दोस्तों क्या मान लिया एक्स मान लिया जब सरीता की रास हमने एक्स मान लिया तो ये कहा गया कि अनीता को जो मिलेगी यानि कि अब ये किसको मिल रही है अनीता को अनीता को जो मिलेगी वो सरीता की रास ही का 120% मिलेगा ये लीजे हमने ऐसे कर दिया अब अगर इसको हल करें दोस्तों यह 0 से 0 कट गया और यहां पे 12x और नीचे बटे 10 तो यह बन जाएगा फाइनली 1.2x बन जाएगा यह तो होगी अनीता की रासी अब अगर हम देखें तो सजिता को राश एक्स मिली थी अनीता को रास हमारी 1.2x मिल गई तोटल रास हमारी कितनी हो ज जाएगी कैसे 2.2x हो जाएगी दोस्तों एक एक यहां पे है अब 1.2x यहां पे है दोनों की राशनियों को आइड करेंगे 2.2x हो जाएगी अग दोनों को यहां पे राश कितनी दी जाती है दोस्तों यहां पे 660 रुपए दी जाती है तो यह 660 हमारा इसके क्या हो उपर एक 0 बढ़ा दिया अब अगर इसको 11 सक्ट करें 11 दूनी 22 11 6 6 और 3 0 हमने बना दिया फिर दो से इसको कट करेंगे तो यह दो तेंच चाय यानि कि यह 3,000 आ गया अगला कूशन देखेंगे 9 नंबर और 9 नंबर कूशन जो हमारा यहां पर दोस्तों दिया गया है कहा गया है कि स्वेटा और हरीस ने 28,000 और हरीस ने 30 दिनों तक काम किया यदि उनकी दैनिक मजदूरी पांच अनुपाद छे के अनुपाद में है तो सुएता के हिस्से की आए ग्याद कीजिए ठीक है दोस्तों यहाँ पे यह मालिज S से सुएता हो गया और H से यह हरीस हो गया अब सुएता जो है बीस दिन और हरीस ने तीस दिनों तक मजदूरी किया सुएता ने यहाँ पे बीस और हरीस ने यहाँ पे तीस दिन मजदूरी किया और उनकी दैनिक मजदूरी का अनुपात कितना है दोस्तों यह 5 और यहाँ पे हमारा अनुपात यहाँ पे 6 अब दोस्तों देख लिजेगा यहाँ पे हो गया 5, 6, 30 और फिर यहाँ पे 2, 3, 6, 2, 10 और फिर यहाँ पे 2, 3, 6, 2, 5, 10 पांच अनुपात 9 आ गया इनका अनुपात किसका स्वेटा के हिस्से की आए अब दोस्तों 9, 5, 14 हो जाएगा तो ये 14 बराबर हो जाएगा हमारा 28,000 के हो जाएगा तो 1 बराबर आ जाएगा 2000 के हमको निकालना है स्वेटा का हिस्सा तो स्वेटा हमारी कितनी है यहाँ पर 5 है तो 5 के जब multiply करेंगे दोस्तों तो ये 5 बराबर आ जाएगा 5 दूना 10 यानि कि ये बन जाएगा 10,000 यानि कि आपसर नमबर देखें तो हमारा C के साथ ये question क्या हो जाएगा बिल्कुल right हो जाएगा अगला question देखेंगे 10 नमबर और 10 नमबर question में यहाँ पे दिया गया है कहा गया है कि एक निश्चित धन्राश को 3 मित्रों राजियू केवल और अमित के बीच 2 अनुपात 3 अनुपात 7 के अनुपात में विभाजित किया गया है यदि अमित का हिस्सा केवल के हिस्से से 15 अधिक होता तो विभाजित की गई धन्राश कितनी है ये बात हमको बतानी है दोस्तों ठीक है अब यहाँ पे सबसे पहले समझ लीजिएगा यहाँ पे जो कह रहा है क्वेशन में कह रहा है एक निशित धन्राश को तीन मित्रों तीन मित्र कौन कौन से हैं आर से राजीव हो गए के से केवला हो गए और ए से अमित हो गए इनका जो अनुपात बताया गया है इनका अनुपात बता दिया गया है दो तीन और साथ इनक मानना पड़ गया हमको क्योंकि यहां पे कहा गया कि अमित का हिस्सा केवल के हिस्से से 15 अधिक है अमित का हिस्सा अमित का हिस्सा दोस्तों यहां पे देख लिए कितना 7x है इसलिए अमित का हिस्सा 7x केवल के हिस्से से 15 अधिक है तो केवल के हिस्सा दोस्तों कितना 3x है दोस्तो 15 बटे 4 हो गया एक्स की वैलू हमने find out कर लिया तो कहा गया है तो विभाजित की गई धन्रास कितनी है विभाजित की गई धन्रास कितनी है किसकी हिस्से की विभाजित की गई धन्रास दोस्तो पूछा गया है तो अगर अब हम देखे हैं तो विभाजित की गई धन् तूटल विभाजित रासी क्या है ? अब यहाँ पर यही रास हमको 45 तो विभाजीत रास दोस्तों कितनी निकल किया जाएगी हमारी 45 यह निकि आपसे नम्बर देखें तो 10 का A के साथ यह क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला क्यूशन देखेंगे 10 के बाद 11 नम्बर और 11 नम्मर कुशिन में हमारा दिया गया है कहा गया है कि 5 अनपात 2 अनपात 8 के अनपात में A B और C के बीच एक राज का बठवारा किया जाना है यदि A और C के हिस्सों में 7740 का अंतर है तो कुल राज से कितनी है A और C में अंतर बताया गया है और इनका A B C का हिस्सा भी ये बता दिया गया है तो दोस्तों A और C का अंतर कहा अगया तो तो कहा गया है तो कुल रास ही कितनी होगी कुल रास ही अगर हम देखें दोस्तों तो कुल रास हमारी 8,2,10,5,15 तो 15 का हम इसमें मल्टिप्लाई कर दें तो हमारी टोटल रास निकल के आ जाएगी तो अब 15,00, 15,8,120,0 हासिल लगा 12 15,55,75,10,85,85,2,87,87 हासिल लग गया दोस्तों आट 15,23,8,38,800 हमारी टोटल क्या हो जाएगी रास ही हो जाएगी तो यांनि कि आपसर नमबर देखें तो काउन सो मैच हो रहा यहाँ पे सी के साथ यह कुश्न क्या हो रहा हमारा मैच हो रहा यानि कि 11 का हमारा सी के साथ यह question all right हो जाएगा अगला question हम लोग देखेंगे 12 number 12 number question में हमारा यहाँ पे दिया गया है कहा गया है कि एक दुकंदार ने धाई लाग की एक धंगाश को अपने तीन पुत्रों के बीच क्रमसा 30%, 45% और 25% के अनपाट में विद्रित किया प्रतेक पुत्र को विरासत में कितनी धंगाश मिली यह दाई लाग रुपाए को तीन पुत्र हैं दोस्तों पहले पुत्र को 30% दूसरे पुत्र को 45% तीसरे पुत्र को 25% धंगाश देता है तो अब इनको कह रहा है इनके सबका अनुपात कितना कितना कितनी रास मिली ये बात बतानी है तो दोस्तों देख लीजिएगा पंदरा से अगर इसको हम 5 सिकर्ट कर दें तो 5, 6, 30 हो जाएगा 5, 9, 45 हो जाएगा 5, 5, 6, 25 हो जाएगा तो ये एक 0 से हमारा ये एक 0 दोस्तों क्या हो गया आपस में कैंसिल हो गया अब 2 से अगर इसको कट करेंगे तो दोस्तों तो एक बराबर आजाएगा दो एक अन्नम दो दो दुनी चार दो पंचे दस और डबल जिरो बच जाएगे अन्य कि 12,500 आगया एक बराबर अब हम बारी बारी से निकाल लेंगे दोस्तों सब का मल्टिप्लाई कर लेंगे पहले 6 का मल्टिप्लाई करेंगे तो पहले वाला जब 6 का multiply करेंगे तो 6, 0, 0, 6, 0, 0, 6, 5, 30 की 0 हांसी लगए है दोस्तों 3, 6, 2, 1, 2, 3, 5, 5, 6, 6, 7, 6, 9, 6, 7, पहले वाला हिस्सा आ गया है दोस्तों हमारा 75, 100 दूसरा हिस्सा निकालेंगे ये तो आ गया हमारा पहले बेटे का हिस्सा निकाल के आ गया अब दूसरे बेटे का हिस्सा हम निकालेंगे यहां से दूसरे बेटे का 9 है तो 9 का हम multiply करेंगे 125 में तो double zero तो हम पहले वैसे बना देंगे 9.45 की 5 लिख देंगे हासिल लग गया हमारा 204 और 9.218.4.22 की 2 हासिल लग आया 2 और 9.99.21 याने की 2012 5 है 125 मैंने 1556625 हो जाएगा 125 625 यानि की double zero यानि की यह तीनो लोगों को हमारा यह अनुपात मतलब यह हमारा सेलरी मिल जाएगी यानि कितना बेतर हो मिल जाएगाक वरासत में इनको रास ही तो अब देखें सबसे पहले 75,000 दूसरे वाले को 1,12,500, 75,000, 62,500 यानि कि आपसे नमबर देखें तो 12 कड़ी के साथ क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा अगला क्योशन देखेंगे बारा के बाद दोस्तों यहां पर देखेंगे बाद लुप अगले दो महिने बाद भी सी इसमें सामिल होते हैं यादि एक साल बाद उनके लाब का अनपाद 24,000 दो अनपाद 3 है तो सिरी B और सिरी C दोरा निमेश की गई रास कितनी होगी तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिएगा सिरी A जो है 28,000 रुपए लगा करके पूरा एक साल के लिए ब्यापार में सामिल रहते हैं और सिरी जो B हैं यह जो सिरी B हैं यह जो हैं कितने दिनों के लिए दोस्तों यह series B जो हमारा मतलब कितने दिनों के लिए निकिप 20 महीने बाद वयापार में सामिल होते हैं उतया यायनिकर वयापारें पैसा कितना लगर रा हो तो यहां पर अगर हम देखें तो यह हमारा इतना हो जाएगा देख लिए जी कि यहां से अगर हम x की value निकाल लें तो यह 4x बराबर यह हमारा हो जाएगा इसके 4x बराबर यह हमारा 28,000 multiply यहां पर 12 के तो यह 4 बराबर यहां पर 3 तो 28,000 तो यहां पर आ जाएगा 3,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 को निकालना है ऐसे ही दोस्तों देख लीजिए कि 7B ये बन जाएगा हमारा 7B बराबर हो जाएगा हमारा 2X के हमने यहां पे X की value find out कर लिया है तो यहां पे X की value put कर देंगे 7B और यहां पे 2X X का value आ गया हमारा दोस्तों 84,000 दोस्तों यहां से अगर हम cut करें इसको 93,798 2,14 यानि कि 12,000 हो गया तो 12,24 यानि कि 12 का इसके साथ multiply हो जाएगा तो B की value आ गयी हमारा यहां पे 24,000 तो यहां से तो निकलके आ गया हम्रा B की value आ गयी अब ऐसी ही दोस्तों हम C की value find out कर लेंगे तो C की हमारे दिया गया है दोस्तों यहां पर 5C बराबर 3X हो जाएगा तो 5C बराबर 3XX की value दोस्तों हमारा यहां पर दिया गया है 84,000 हमने 84,000 लिख दिया अब दोस्तों यहां से 5 से अगर इसको cut करें तो 5,1,5 34,000 हो गया 5,6,36,5,8,4 डबल जीरो हो गया यहां पर 3 का multiply कर देंगे तो 3,00, 3,00, 3,00, 3,8,24,4, हां से लगा दोस्तों हमारा दो और 3,6,18, 18,20,0, हां से लगा दो 3,19,3,25 यहांने कि 50,400 यहां गया हमारा C की value आ गयी C की value हमारे दोस्तों कितने आ गयी 50,400 तो 50,400 और 24,000 बी की वैलू यही हमको वैलू निकालना था दोस्तों ए नहीं बी और सी करता हो तो बी और सी की वैलू हमारी ए आपसन के साथ यह क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला विशन देखेंगे यहां पर कहा गया कि यह तीन सो तीस पैंसिलों को र नुपास जो दिया गया है यह बटे 4 एंग दो बटे तीन और फिर यहां पर दूस्ते डिया गया घौती तो 40 stream का एसियंब लेंगे तो इस वह अपर आप का multiply कर देंगे तो कहीं न कहीं दोस्तों इनका अंपात निकल आएगा चार तेहीं बारा तीन चौक बारा तीन चौक बारा और चार दूना आठ ही बन जाएगा दोस्तों यहां पे यह हमारा चार बार में कर जाएगा तो चार दूना आठ हो जाएगा और यहां पे हमारा यह च चूरेश और चंदन का अनिपात आ गया तीन अनिपात आइप को चंदन का निकालना से तो आँट, सार बारातीज पंदरा आब तीन सो तीस के तो एक बुरत आजाएगा अगला के रिखोंगए तो हमारे चंदन चार से तो बैस चोक अटासी possibility कि 88 पेंसिल चंदन को मिलेंगे यानि कि आप सा नमर देखें तो C के साथ ये कुशन क्या हो जाएगा हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला कुशन देखेंगे दोस्तों हम लोग यहाँ पे 14 के बाद 15 नमर और 15 नमर हमारा कुशन यहाँ पे दिया गया है कहा गया है कि सुखदेव और बल्देव के दादा ने 2150 रुपए की राश को उसके बीच 20 अनपात तेश के अनपात में विभाजित किया उन दोनों में से प्रतेक ने अपने अपने हिस्सों में से 100-100 रुपए दान दे दिया उनकी संबंधित राश का नया अनुपात क्या होगा तो दोस्तों कितना अच्छा कुशन है यानि कि 2150 रुपए की राश को उसके बीच 20 अनपात तेश में बाटा गया तो ठीक है दोस्तों यहाँ पे 20 और 30 को जब हम एड़ करेंगे तो हो जाएगा हमारा यहाँ पे 43 43 बराबर आ जाएगा 2150 अब जब 2150 यह हमारा आ गया तो यहाँ पे अगर दोस्तों 5 का मल्टिप्लाई कर देंगे तो 5 तेई 15 की 5 पांच और 5 और 20 की 43 पंचे हमारा 215 हो जाएगा यहाँ जाले कि एक बराबर आ गया हमारा 50 की जब एक बराबर 50 की आ गया तो हम को क्या करना है दोनों को 20 अनपार 30 अनपार्ट में भाजित करना है तो सुखदेव तो यानि कि मा लिजेगी यह सुखदेव का जो वैलू आ जाएगी 50 का मल्टिप्लाई 20 में कर देंगे तो यह आ जाएगा हमारा 1000 और अब हम बल्देव का निकालेंगे एक पांदोनी दस एक ग्यारा ग्यारा सो पचास रुपिया हमारा क्या हो गया दोस्तों यह बल्देव का आ गया अब इसने भी सो रुपिया दान दे दिया है और इसने भी सो रुपिया दान दे दिया है जब यह सो रुपिया दान दे देगा तो ये कितना बचेगा याँ पर 900 रुपिया बचेगा और जब ये 100 रुपिया दान देगा तो इसके पास बचेएंगे एक हजार पचास रुपिय बचेंगे ये जीरो से ये जीरो हमने कट कर दिया तो यहाँ पे इनका अनुपाद बताना है सुखदेव और बलदेव का अनुपाद यानि कि 90 अनुपाद 105 हो गया अभी देखें दोस्तों ये कितने से कट रहा है अगले वर्सों में उन्होंने दो चरणों में धन हानिकी वसूली की चरण एक में उन्हें 1,00,000 रुपया और चरण दो में उन्हें 80,000 रुपया प्राप्त हुए उनका प्रारमभिक कुझी निवेस क्या था ये बात हमको बतानी है तो देखें दोस्तों अगर दोनों चरण का हम चरण फ़ष्ट और चरण सेकेंड का टोटल जोड लें तो पहले चरण में हमारा हमको मिल ला है दोस्तों एकाई दाई शेक्रा हजार दसजार और ये लाक एक लाक मिल ला है दूसरे च्रण में हमको मिल ला है दोस्तों 80,000 मिल ला है टोटल ये बन जाएगा हमारा 1,80,000 बन जाएगा तो अब दोस्तों ये हमारा 1,80,000 हो गया तो कहा ये गया है कि 5 वर्स पहले एक कमपनी को उसी पूंजी गत निवेस का 60% मुपसान होता है तो माना प्रारमधिक पूंजी माना अगर यहां पे हम माना माना टोटल पूंजी या प्रारमधिक पूंजी कुछ भी कह लेजिए माना टोटल पूंजी टोटल पूंजी कितनी रही होगी एक्स पूंजी टोटल रही होगी तो 60% अपान के यह हो जाएगा हमारा 100 या फिर दोस्तों X का या टोटल पूंजी का 60% नुकसान हो जाता है अगर आप ऐसा ना करना चाहें तो मैं एक तरीका और आपको बता रहा हूँ देख लीजिए का कैसे चलिए पर इसको मैं दिखा देता हूँ X का 60% नुकसान हो जाता तो यहाँ पर हो जाएगा पराबर 1,80,000 के अब दोस्तों देख लीजिए ये 0 से ये 0 कैंसल हो गया और 6 से इसको कट करेंगे तो यहाँ पर 3 आ जाएगा और 4 0 हमारे वैसे बन जाएगे तो X की वैलू जो आ जाएगी दोस्तों यहाँ पर 3 और यहाँ पर हमारे 2, 2, 4, 1, 5 0 हो जाएगे एक ये 10 का 0 और मल्टिप्लाई हो जाएगा तो टोटल उसकी पूंजी स्टार्टिंग में कितनी रही होगी दोस्तों इक आई दहाई सेकड़ा हजाग दश्जा लाक 3 लाक रुपई यानि कि आपसा नमबर देखें तो यहाँ पर हमारा B के साथ यह क्वेशन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा अब अगर दोस्तों इसी को और दूसरे हजार रुपई मिल गए एक लाक असी हजार मिल गए अब दोस्तों जो एक लाक असी हजार रुपई मिल गए तो माना अब वो कह रहा कि साथ परसेंट का नुकसान हो जाता है तो साथ परसेंट का जब उसको नुकसान होगा तो यह 0 यह 0 होट गया अब यहां पे 2, 3, 6, 2, 5, 10 तो टोटल पूंजी तो यह जो आ गया हमारा 3 बटे 5 आ गया क्या गया दोस्तों हमारा 3 बटे 5 बन गया यह 3 बटे 5 में यह क्या रहा होगा यह टोटल पूंजी थी यह टोटल पूंजी रही है ये टोटल पूंजी थी तोटल पूंजी से हमारा ये तीन नुकसान हो गया क्या हो गया दोस्तों हमारा तीन नुकसान हो गया तो पांच टोटल पूंजी थी ये तीन नुकसान हो गया हमारा नुकसान तीन हुआ तो ये तीन बराबर हमारा दिया है yani कि एक 1,800 और यह हमारा आ गया टोटल बोगशी ऐसे भी तो दोस्तों चाहे आप ऐसे कर सकते हैं या तो आप इस्तिकार से भी कर सकते हैं यानि कि 3 लाग इधर भी आ जाएगा तीन लाग ऐसे भी आ जाएगा चलिए अगला कुशन देखते हैं सोला के बाद सत्रा नंबर और सत्रा नंबर कुशन में कहा गया है कि पी एक बेवसाय में 35 रुपए का निवेस करता है पांच महीने के बाद क्यों कुछ निवेस के साथ उसमें ज करता है और पांच महीने के बाद क्यों कुछ निवेस करने के कुछ निवेस के साथ उससे जुड़ता है तो पी दोस्तों देख लिजिए का कितना 35 रुपए लगाता है तो यह जो पी है यहां पर मान लेजिए का पी और यह क्यों का अनुपात हम लोग निकालेंगे तो जो पी लगाता है 35 रुपए लगाता है पूरा एक साल के लिए क्यों जो लगाता है यह क्यों मान लेते हैं कुछ भी रुपए लगाता होगा यह साथ महीने के लिए लगाता है क्यों को हमने यहां पर क्यों लिग दिया और यह साथ महीने के लिए लगाता है क्योंकि पांच मह क्यों कि दोस्तों यहाँ पर हमारा हो जाएगा माल जिया क्यूं एक्स रूपिया निमेश किया होगा अबखरि सट ऑगर जाए तो । शाह dewब साथख पनव पैयंतिस यहांख की बाराफंग साथ हो जाएगा बाराफंग साथ और डॅबल जीरो अब यहाँ पे कितना आ जाएगा दोस्तों हमारा यह X हो जाएगा अब यह हो गया हमारा X 6000 और यहाँ पे हो गया X अब question में यह कहा गया कि P के लाब से 50% अधिक हो तो Q का निवेश ग्याद कीजिए पी के लाब से मतलब पी के लाब से पी का लाब कितना है दोस्तों यहाँ पे 6,000 है और इस 6,000 से कितना है दोस्तों यानि कि 50% अधिक हो तो इसका 50% यानि कि अधिक हो तो 1.500 हो जाएगा बटे कितना कर देंगे 100 तो यहाँ से हमारा का निकल के आ जाएगा दोस्तों हमारा यह जो एक्स की वैलू है निकी क्यूं का निकल आएगा यही तो कहा दोस्तों प्राश्ट में क्यूं को मिलने वाला लाब तो यह जो क्यूं है यह क्यूं को जो मिलने वाला लाब है वो पी के लाब पी का छहाजार है छहाजार के लाब मिला कि ये कितना आ जाएगा हमारा 9000 आ जाएगा यानि कि आपसर नमबर देखें तो यहां पे सी के साथ यह कुशन क्या हो जाएगा हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला कुशन देखेंगे यहां पे हम लोग अगला कुशन हमारा है 18 नमबर 18 नमबर question में दिया गया है कहा गया है कि एक बिवसाय में P Q से आधा है Q R के आधा निवेज करता है 7000 रुपिया मासी किलाब को यदि उनके बीच साजा किया जाता है तो R का हिस्सा क्या होगा अब दोस्तों यहाँ पर देखते हैं एक बिवसाय में P Q से आधा है P जो होगा वो Q से क्या हो जाएगा आधा हो जाएगा Q R के आधा निवेज करता है P जो होगा Q से आधा तो हम R द्वारा निवेज की गई रास को कुछ माल लेते हैं R अब Q जो है P Q R तीन बिखती हैं जो दोस्तों एंपे देख लिजेगा कौन है? तीन बिखती हैं यानि कि एक है P एक है Q और एक है R P Q R तो यहाँ पर कहा घया कि P जो होगा Q से आधा हो जाएगा P जो होगा वो Q से आधा होगा अब Q R के आधा निवेज करता है Q जो होगा वो R के आधा मानले लिено R चार निमेश करेगा तो R लगर चार निमेश करेगा तो Q. Q. आधा आधा हमने Q को कर दिया अब P जो होगा Q से आधा तो Q से आधा हमने A Philosender अब यहाँ पे 7 मासी इसक लाभ को उनके वीच साधा किया जाता तो R का हिस्सा तो एक बराबर आ जाएगा हमारा 1,000 के जब एक बराबर 1,000 के आ जाएगा तो दोस्तों हमको R का हिस्ता निकालना है तो 4 का इसमें मल्टिप्लाई कर देंगे तो R का हिस्ता निकल के आ जाएगा दोस्तो 4,000 यानि की देखें तो friendships न हमारा यहाँ पे D के साथ एक question क्या हो जाएगा बिल्कुल right हो जाएगा अगला question यहाँ पे दिया गया है कहा गया है कि X, Y और Z 415 रुपिया के वार्सी किराए पर एक खेट लेते हैं यदि X उस खेट में 25 गायों को 6 महीने Y 40 गायों को 8 महीने Z 30 गायों को पूरे वर्स घाफ चराते हैं तो दिये गए किराए में Y का हिस्ता कितना होगा ठीक है अच्छा question है X हो गया Y हो गया Z हो गया अब दोस्तों यह बारी बारी से X, Y, Z जो है X जो है उस खेट में 25 गायों को 6 महीने चराता है Y 40 गायों को 8 महीने Y 40 गायों को 8 महीने Z 30 गायों को पूरे वर्स 30 गायों को पूरे वर्स चराता है तो अब हम इनको कट करते हैं देखे कैसे कट करते हैं दोस्तों यहाँ पे अगर हम 5 से कट कर दें तो 5, 25, 25, 5, 48, 5, 36 और अभी ये कट हो रहा तो कट करिएगा 4 से 2 से कट कर देते हैं 2-3,6 और यहाँ पे 2-4,8 और यहाँ पे 2-2,12 और देख लिए जी दोस्म और इकटेगा किसी से अब मेरे हिसाफ से दोस्मों भी किसी से नहीं कटेगा इनका अनपात निकाल लेते हैं 15 हो जाएगा 34 हो जाएगा 36 हो जाएगा तो इनका जो अनुपात आ गया 15, 32, 36 आ गया अब यहाँ पे पुछा गया कि वाई का हिस्सा ग्यात किजिए इन सब का योग कर देंगे 30, 30, 60, 68, 68, 68, 65 दोस्तों हो जाएगा हमारा 65, 73, 10, 83 तो यह 83 बराबर हो जाएगा हमारा 415 के तो एक बराबर आ जाएगा दोस्तों हमारा कितने के पांच, तेहीं, पंद्रा पांच, चालीस है निकि एक बराबर पांच के आ जाएगा कितना आ जाएगा दोस्तों एक बराबर हमारा 5 के आ जाएगा जब 1 बराबर 5 तो दोस्तों हमको Y का हिस्सा निकालना है तो Y का हिस्सा यहां पे 32 है 32 पंचे आ जाएगा 160 रुपिया तो यानि कि हमारा कितना हो जाएगा आपसन नंबर देखें तो 160 यानि कि D के साथ ये कुशिन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला कुशिन देखेंगे हम लोग 20 नंबर और 20 नंबर कुशिन पे दिया गया है कहा गया है कि PQR 35,000, 45,000 और 55,000 निवेश करके एक साथ जारिम प्रिवेश करते हैं 40,500 के वार्षी किलाब में उनका संगत हिस्सा कितना होगा कितना अच्छा कुशिन दोस्तों PQR अब दोस्तों यहाँ पे अगर देखें तो इनके ये 3-0, ये 3-0, ये 3-0 हमने कैंसल कर दिया पांस अगर इसको पट करें तो 5-7-35, 5-9-45, 5-11-55 तो ये तो आ गया है इनका अब इनको जोड़ेंगे ग्यारा, नौ, बीस हो जाएगा, बीस, साथ, सताइस तो 27 बराबर आ जाएगा, चालिस, पांसो के अब अगर यहाँ पे देखें, पांस सते 35 की पांच और यहाँ पे अगर हम और किसी संख्या से गुना कर दें पांस से तो नहीं होगा, कोई और बड़ी संख्या से देखते हैं कि यह कितने बार में हमारा दोस्तों 405 मिल जाएगा 27 से पुरा-पुरा कटेगा, एक बराबर आ जाएगा, 27 से कन्नम 27 हो जाएगा, बचा कितना हमारा दोस्तों, 13 बचा तो 13 में यानि कि 100 कितना बन गया, 135 बन गया अब अगर 500 कट करते हैं तो 5 से 35, 5 दून 10, 10, 13, यानि कि यह 5 बार में पूरा-पुरा, 15 बार में पूरा-पुरा कट जाएगा और यह डबल 0 हो जाएगे, अब कुल मिला कि हमारा यह आ गया एक बराबर कितना आ गया, दोस्तों, हमारा एक बराबर 1500 आ गया, हमको बारी-बारी सब के हिस्से बताने है तो 15 सत्ते 105, 105 अब गया, डबल 0 पहला हिस्सा हो गया दूसरे का हिस्सा निकालेंगे, 15 नुईया, 135 डबल 0 हो गया तीसरे का हिस्सा निकाले इनी 11,15 तो यहां पर आजाएगा 5, 5,1,6,1 तो 165 हो जाए 11,55, 11,15, 16, यानि कि 115,00 तो कुल मिलाकर के ये तीनों के हिस्सा हमारे निकलाएं 10,500, 13,500, 16,500, 10,500, 13,500 और फिस 16,500 यानि कि आपसर नमबर देखें तो हमारे D के साथ ये कुशन क्या हो रहा है बिल्कुल राइट हो रहा है अगला कुशन देखते हैं 21 नमबर और 21 नमबर कुशन पर हमारा दिया गया है कहा गया है कि एक स्पोर्ट एक्सेसरीज की दुकान तुरंद पंजी करण हे तू रुपिया 200 के प्रवेस सुलके के साथ एक दोड़ प्रतियोगता का आयोजन करती है वे 300 प्रवेस्टियों की उमीद कर रहे थे और प्रतियोगता के दिन केवल 200 हुए उनकी 300 प्रवेस्टियों की सुलके के साथ एक दौर प्रतियोगता का आयोजन किया गया यानि कि 300 रुपाई वो उमीद गर रहे थे कि 300 कम से कम इंटरी होंगी और एक इंटरी की फीस 200 रुपाई लिजाएगी तो अब दोसओं जब 200 रुपाई एक इंटरी की फीस ली जाएगी उनकी उमीद थी 300 की तो 300 x 200 तो कितना रुपया इकठा हो जाएगा 2, 3, 6 और 4, 0 यानि कि 60,000 रुपया इकठा हो जाएगा लेकिन बात ये हुआ कि 200 की इंट्रिफीस तो थी ही थी लेकिन वहाँ पे 300 लोग प्रविष्ट नहीं ले पाएं लेकिन 40,000 तक ही पहुँच पाया तो कुई मिला कि यहाँ पे देखें तो हमारा कितना उनको कम पैसा मिला 20,000 रुपया कम मिला यानि कि आपसन नंबर देखें तो यहाँ पे हमारा D के साथ ये कुशन क्या हो जाएगा बिलकुल राइट हो जाएगा अगला कुशन देखेंगे 22 नंबर और 22 नंबर कुशन में कहा गया है कि रवीना और सुनीती के पास कुल 127 रुपया है सुनीती और अविनास के पास 153 रुपया है जबकि अविनास और रवीना के पास 160 रुपया है तो रवीना के पास कीटना ध़न है हमको इह बार बताना है दोस्तों देखिए गढ़ यहां पे R से रवीना हो गए और S से सुनीती हो गई इनके पास दुनों के मिलाके रुपय कितना था 127 था सुनीती और अविनास इनके इनके सुनीती और ये अविनास ये से अविनास हो गए इने के पास मिला करके टोटल रुपिया कितना था एक सो तिर्पन रुपिया था जबकि अविनास और रवीना अविनास और रवीना के पास मिला करके टोटल रुपिया कितना था एक सो साट रुपिया था तो कहा गया रवीना के पास हमको यानि की R की value निकालना है रवीना के पास कुल कितना धन था ये बात बतानी है तो क्यों ना ये तीन इक question बन गए तीनों को हमाईट कर डाले तो यहाँ पर सभी में 2R, 2S, 2 और निस ये ऐसे हो जाएंगे एक आठ, 8, 2, 10, 4, 14 की 4 हो जाएगा हाँ से लग गया हमारा एक तीन, एक चार, 440 हो गया इस दो से 440 हो कट कर देंगे तो हमारा आजाएगा 220 यानि की R प्लस S प्लस A का value आगया हमारा 220 हमको निकालना है रवीना का तो रवीना का S और A दोस्तों देख लीजिए यहां से S और A का value 153 पुट कर दिया जाए तो यह आर बराबर आजाएगा यह 153 बराबर 220 तो यह आर बराबर आजाएगा 220 माइनस का 153 तो यह जो दोस्तों कितना हो जाएगा हमारा यह बन जाएगा हमारा 50, 20, 70, 70 से 3 कम कर देंगे तो 67 हो जाएगा तो रवीना का हिस्सा कितना आ गया है दोस्तों 67 यानि कि आपसन नमबर देखें तो यहां पे C के साथ यह कुशन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा वाइस के बाद दोस्तों तेस नमबर देखेंगे और तेस नमबर कुशन में कहा गया है कि इन के पास के से पी अधिक धन है इन और के दोनों की कुल धनरास क्यू है के के पास कितना धन होगा हमको यह बात यहाँ पे बतानी है तो यह भी अच्छा कुशन है यहाँ पे देख लिजेगा इसने पहले कहा इन के पास के से पी अधिक धन है इन के पास तो इमाल लिजेगा इन के पास जो होगा के से पी अधिक धन है तो के से पी अधिक धन हमने कर दिया फिक आ गया इन और के दोनों की कुल धनरास क्यू है ह यह दोस्तों, देख लिएगा समीकरन इसको एक दे दिया, यह जो n का मान है k plus p, तो यह समीकरन दो में रख देते हैं, इस n की जहें पर मान रख देते हैं, तो यह गए पर हम रख देंगे k plus p, plus का k बड़ाबर q, तो यहाँ पे k k तो यह बन जाएगा 2k, और यहाँ पे q minus, ये P धर आएगा तो minus का P तो हमको K की value find out करनी है तो K बराबर आजाएगा Q minus P बटे 2 यही हमको K की value find out करनी थी तो Q minus P बटे 2 यानि कि देखें तो TES का D के साथ ये question क्या हो जाएगा बिल्कुल right हो जाएगा अगला question देखेंगे हम यहाँ पे 24 नंबर और 24 नंबर हमारा question जो दिया गया है यहाँ पे कहा गया है कि X Y Z company अपने लाब या हानि को अपने साचेदारों X Y और Z में कमसा 1 बटे 3, 1 बटे 2 और 1 बटे 6 के अनपात में बाढ़ती है यदि Z को उसके हिस्से के रूट में रूपिया 1,67,802 रूपिया प्राप्त होता है तो Y दोरा प्राप्त राज कितनी होगी तो सबसे पहले दोस्तों देख लिए X यह Y और यह Z तो यह हो गया 1 बटे 3 दिया गया है इसकी वेलू 1 बटे 2 दी गई है इसकी वेलू 1 बटे 6 दी गई है 3,2,6 का अगर हम LCM करेंगे तो दोस्त उमारा 6 आ जाएगा तो 6 का मल्टिपलाई यहाँ भी 6 का मल्टिपलाई यहाँ भी 6 का मल्टिपलाई यहाँ भी हम कर देंगे तो अब इनका हम रेशियो निकालेंगे तीन दून अच्छाई यहाँ पे दो आ गया दो तेन च्छाई यहाँ पे तीन आ गया च्छाई कंदम च्छाई यहाँ पे आ गया इनका एक्स वाई जड का रेशियो आ गया दो अनपाथ तीन अनपाथ एक अब यहाँ पे बताया क्या गया है जिड को उसके हिस्से के रूप में इतना रुपिया मिलता है यानि कि जिड को कितना है यहाँ पर एक तो एक बराबर कितना मिलता है एक लाग छिएतर हजार आठ सो दो रुपए मिलते हैं यह तो हो गया जिड का ठीक है दोस्तों हमको निकालना किसका है हमको निकालना Y द्वारा प्राप्तरास Y को 3 मिलता है तो क्यों ना हम इसमें 3 का मल्टिप्लाई कर दें तो 3 मराबरा आजाएगा 3 दूना 6 3 00, 3 8 24, 3 6 18 220 की 0 हासिल लगा 2, 321 223, हासिल लगा 2, 319 325 5,30,406 रुपिया मिलेगा 5,30,406 रुपिया निकि आपसे नमबर देखें तो 24 का A के साथ ये कोशन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला हम लग कोशन देखेंगे दोस्तों 25 नमबर और 25 नमबर कोशन में कहा गया है कि 16 को 3 भागों में इस प्रकार विभाजित कीजिए कि पहले भाग के साथ में दूसरे भाग के पांच में और तीसरे भाग के चौथाई भाग बराबर है तो यहाँ पर अगर इंका रिजियो निकालेंगे तो یہ A अनुपात B अनुपात C निकलाएगा साथ अनुपात पांच अनुपात चार ये इनका अनुपात हो गया तो कह रहा है कि तीनों भागों में किस प्रकार भी भाग है तीनों को भाग हमको निकालना है तो साथ पांच बारा चार सोला ये सोला बराबर हमारा हो जाएगा सोला सो के तो एक बराबर आ जाएगा हमारा हंड़ेड के जब एक बराबर हंड़ेड के तो पहला हम भाग निकालेंगे एका तो एका भाग निकालाएगा साथ सो बी का भाग निकालेंगे तो आ जाएगा हम इस नमर में 740 रुपया को टीन भागों में इस तरह से भाज़ित कीजिये कि पहले भाग का आधा आधा भाग दूसरे भाग का एक तिहाई भाग और तीसरे भाग का चठा भाग आपस में बराबर हो तो देख रहते हैं पहले भाग का कहा गया तो हमको क्या करना है इनकी वैलू निकालनी है तो ठीक है दोस्तों यहां पे देखेंगे तो A अनुपाथ B अनुपाथ C का वैलू आ जाएगा हमारा 2 अनुपाथ 3 अनुपाथ 6 6 3 9 2 11 तो यह 11 बराबर आ जाएगा हमारा 3740 के तो एक बराबर आ जाएगा गयरा 33 गयरा 44 एक बराबर 340 के जब एक बराबर 340 के दोस्तों जब बारी बारी से निकालेंगे एक बर दो बराबर एक बर तीन बराबर एक बर च्छाए बराबर तो 34 दो जिरो जिरो दो चौक को आ यानि कि यह तीनों भाग आ गए दोस्तों तो यानि देखें तो आपसन हमारा सी के साथ यह कुशन क्या हो रहा मैंच हो रहा यानि कि 26 का सी हमारे स्कुशन का राइट अंसर बन जाएगा और अगला कुशन देखते हैं हम लोग 27 नंबर 27 नंबर में कहा गया कि ए बी और सी बी का हिस्सा ग्याद कीजिए ठीक है एका निवेस बी के निवेस का तीन गुना है एका निवेस जो है दोस्तों एका निवेस बी के निवेस का तीन गुना है तो यहां से अगर हम निकालें ए बाई बी तो आ जाएगा तीन बटे एक तो अब दोस्तों ऐसे ही दूसरा हम प बटे तीन है तो इसको हमने दो बटे तीन कहे लिया ठीक है यहां से अब अगर हम निकालें ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात एक बी अनुपात सी बराबर दो अनुपात तीन फाइनली यहां से निकालें ए अनुपात बी अनुपात सी तो दो तेने च्छे दो एक अन 600 के यहाँ पे हमको निकालना है बी का हिस्सा बी का हिस्सा यहाँ पे दो दिया गया है तो कितना हो जाएगा बारा सो हो जाएगा हमारा बी का हिस्सा यानि कि आपसर नंबर देखें तो यहाँ पे बी के साथ एक कुशन क्या हो जाएगा हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला कुशन देखेंगे 27 के बाद 28 नमबर और 28 नमबर हमारा यहां पर दिया गया है कहा गया है कि 3 बिक्तियों ने 1 बिलसाय में 1 बटे 2, 1 बटे 3 और 1 बटे 4 के अनपात में धन्य वेस किया वर्स के अंट में कुल लाव 15,600 था तो लाव का सबसे बड़ा हिस्ता क्या होगा हमको यह बात बतानी है 3 बिक्ति हैं दोस्तों यहां पर माल लेते हैं 1 बिक्ति A रहा होगा दूसरा B और तीसरा C 3 बिक्तियों का अनपात दिया गया है 1 बटे 2, 1 बटे 3, 1 बटे 4, 2, 3, 4 का इलसियम लेंगे दोस्तों तो 12 हम यहां का मल्टिप्लाई कर देंगे, 12 हम यहां भी मल्टिप्लाई कर देंगे और 12 हम यहां भी multiply कर देंगे तो यहां पे 6 time आ जाएगा यहां पे 4 time आ जाएगा यहां पे 3 time आ जाएगा तो गुल मलाकी इनका अन्पाद बन गया 6,95, 4 अन्पाद दोस्टों 3 बन गया ये तो ABC का अन्पाद बन गया अब यहां पे कहा गया है कि कुल लाब कितना होता है 15,600 रुपए का लाब होता है तो 6, 4, 10, 3, 13, 13 बराबर आ जाएगा 15,600 के तो एक बराबर हम निकालेंगे तो 13,193 हो जाएगा बचा 2 तो 13,206 यानि कि 12,100 का हो जाएगा सबसे बड़ा लाब हमको बताना है तो सबसे बड़ा यहां पे 6 है तो 12,72 यानि कि 6 का मल्टिप्लाई कर देंगे दोनों पच्छोंगे तो 6 बराबर आ जाएगा 12,72 तो हमारा इस कुशिन का क्या बन जाएगा राइट एंसर यानि कि आपसर नमबर देखें तो 28 का A के साथ या कुशिन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा 29 नमबर देखा जाए कुशिन 29 नमबर में कहा गया कि महेश और हरीश एक ब्योसाई में क्रमसा 20,000 और 30,000 का निवेश करते हैं यदि 3 महीने बाद हरीश अपने निवेश में से 5,000 रुपया निकाल लेता है तो उनके बीच प्राप्त लाब किस अनुपात में विभाजित होगा ठीक है दोस्तों यहाँ पर देख लीजिएगा M से महेश और H से ये हरीश दो बेखती हैं तो महेश क्या करता है कि 20,000 रुपया और 30,000 रुपया के निवेश करते है तीन महेश बाद हरीश अपने निवेश से 5,000 रुपया निकाल लेता है तो उनके 20 प्राप्त लाब किस अनुपात में बटेगा तो महेश जो है यहाँ पर 20,000 रुपया लगा दिया दोस्तों कितने वर्सों के लिए पूरा-पूरा 12 महीनों के लिए यानि कि एक वर्स के लिए यानि 12 महीनों के लिए ठीक है अब जो है हरीश जो क्या करता है 30,000 रुपया लगा दिया 30,000 रुपया निवेश करते हैं यदि 3 महीने बाद हरीश अपने निमेश में से पांस जा रुपया निकाल लेता है तो दोस्तों तीस जा रुपया तीन महीने तक तो कांटीनू लगा था ये तीन महीने तक तो ये तीस जा रुपया कांटीनू लगा था ठीक है ना? अब तीस तीन महीने के बाद वो पांस जार रुपिया तीस जार रुपिया निकाल लेता तो अब उसका घं कितना बचा पचीस जार रुपिया बचा अब ये पचीस जार रुपिया कितने महीने के लिए लगा रहेगा ये लगा रहेगा हमारा नो महीने के लिए लगा रहेगा क्य तो थोड़ सा यह यहां पे 20,000 हाँ ठीक है 20,000 था 24,000 हम ने लिख दिया अब क्या करेंगे बाराद उन्हें 24 और 4,0 वैसे ही बना देंगे दोस्तों 12,24,0 वैसे ही बनाएंगे और इसको हल करेंगे तो 3,3,9ो और 4,0 हम वैसे ही बनाएंगे 25 नवईयां 225 25 नवईयां 225 और 3 0 हम वैसे ही बनाएंगे अब अगर दोस्तों इनको हम ऐड़ कर दें तो ये 3 0 ये 3 0 तो ऐड़ हो गए तो 3 ही 0 आया अब दोस्तों देख लिए कि ये 0 ये 5 तो हमारा 5 आ गया ये 9 और ये 2 तो 11 की 1 आ गया 2 1 3 ये इतना बन गया और यहां पे हमारा जो दिया गया है 4 टाइम 0 तो हमने वो बना दिया 3 टाइम 0 3 टाइम 0 आपस में कैंसिल आउट हो गए अब अगर इसको हम कट करें किससे 5 से कट करते हैं तो 5, 4, 20 हो जाएगा 5, 4, 20 अब 5, 8, 4, 48 आ गया यहां पे कट करें 5, 6, 30 हो जाएगा 5, 3, 15 हो जाएगा 3 से भी कट रहा 3 से कट करें 3, 19, 3, 18, 3, 2, 6, 3, 19, 3 अब दोस्तों 16 अनुपात हमारा 21 16 अनुपात 21 नहीं कटेगा यही हमारे इस कुशिन का क्या बन जाएगा राइट एंसर यानि कि आपसे नंबर देखें तो 29 का A के साथी कुशिन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला कुशिन देखेंगे 29 के बाद 30 नंबर और 30 नंबर कुशिन में कहा गया है कि A और B ने करमसा 20,000 और 16,000 रुपाय का निवेश करके एक साथेदारी की तीन माह के बाद C 15,000 रुपाय का निवेश करके उस साथेदारी में सामिल हो जाता है 4,350 रुपिया के 6 माही लाब में B का हिस्सा कितना होगा अब यहाँ पे 4,350 के 6 माही लाब 6 महीनों का हिसाब निकालना है और इतना एक अलाब होता है तो B का हिस्सा हमको बताना है दोस्तों देख लिजेगा A, B और यहाँ पे C A, B और A, C A जो होता है 20,000 रुपिया लगाता है हमने 20,000 रुपिया लगा दिया वो भी कितने मेनों के लिए 6 महीने के लिए और B जो लगाता है 16,000 रुपिया लगाता है 16,000 रुपिया लगा दिया 16,000 रुपिया और यह भी लगाता है 6 महीने के लिए दिवेस करके एक सहिधारी की 3 माह के बाद C 15,000 रुपिया लगाता है जब 3 महीने बाद आया तो 6 महीने का व्यापवार है तीन जीरो ये तीन जीरो ये कट हो गए और अगर इसको कट करें तो ये क्या हमारा और किसी से कटेगा बिल्कुल कटेगा दोस्तों तीन से ये वन टाइम में कट गया तीन से टू टाइम में कट गया तीन से ये टू टाइम में कट गया और 20 दूना ये हो गया हमारा 40 अनुप अब ये हमारा किसी से भी नहीं कटेगा तो 40, 32, 15 हमारा अनपात आगया हमको इनको ऐड़ करके इसके एक्वल करना फिर B का हिस्सा निकालना है तो 40, 30, 70, 70, 10, 80, 85, 85, 86, 87 तो कुल मिला करके ये 87 बराबर हमारा आगया है कितना 43,50 के जब 4350 के हमारा 87 बराबर आ गया हमको यहां से निकालना है दोस्तों कितना एक बराबर निकालना है तो अगर हम 5 बराबर निकालें तो 5, 7, 35 की 5 हासिल लग गया दोस्तों हमारा 3 5, 8, 4, 3, 43 तो 87, 5, 435 और यह 0 बना देंगे तो यह एक बराबर निकल के आ गया है दोस्तों हमको निकालना है यहाँ पर B का हिस्सा तो B का हिस्सा हमारा कितना है यहाँ पर 32 है तो 32 का हम इसमें multiply कर देंगे तो दोस्तों 32 का multiply कैसे करेंगे मैंने बताया था जब एक संख्या आ जाए और एक पांच से divisible संख्या आ जाए तो यहाँ से हमारा पांच से जिरो को थोड़े जिर के लिए इग्नोर कर देज़ेगा 32 का 16 हो गया और 5 का 1 हो गया तो 16 1916 और यह एक जिरो अपने आप से बढ़ाएंगे एक जिरो इसका बढ़ाएंगे कितना हो जाएगा हमारा 1600 हो जाएगा यह हमारा आ गया बी का हिस्सा जैनि कि आपसन नंबर देखें तो हमारा यहाँ पे C के साथ यह कुशन क्या हो जाएगा बिल्कुल ठायट हो जाएगा अगला कुशन देखेंगे 31 नमबर और 31 नमबर कुशिन में कहा गया है कि 2 साचे दारों A और B ने एक साथ मिलकल क्रमसा 6000 और 8000 रुपय की पूंजी का निवेज कर एक ब्यापार सुरू किया है यदि उनको 56 रुपया का लाब हुआ तो A का हिस्सा गयात कीजिए तो दोस्तों ये A और फिर ये B कितना लगाता है माली ये तीन जिरू ये तीन जिरू हमने कट कर दिया यहाँ पे 6 अनुपात 8 बचा 2 से भी और कट रहा दो तें 6 दो चो को 8 फाइनली जो हमारा अनुपात आया दोस्तों तो ये 4 तिन 7 आया ये 7 बराबर हमारा हो जाएगा 5600 के तो एक बराबर हो जाएगा 7800 के हो जाएगा जब एक बराबर हमारा 800 के हो गया हमको निकालना दोस्तों क्या है हमको निकालना है A का हिस्सा A का हिस्सा हमारा कितना है दोस्तों यहाँ पे ये हमारा इनके हिस्से थे तो A का हिस्सा हमारा 3 है तो 8, 3, 24, 100 हमारा A का हिस्सा आ जाएगा यानि कि आपसा नम्बर देखें तो यहाँ पे हमारा D के साथ एक कोईशन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला कोईशन देखेंगे 32 नम्बर और 32 कोईशन में कहा गया है कि सीता, गीता, रीता ने एक ब्यापार में करमसा 20,000, 50,000 और 40,000 रुपय का निवेस किया उनको एक वर्स में प्राप्ट कुल लाग 12,100 रुपया था जिसे उन्होंने अपने निवेसों के अनपात में बाट लिया तो रीता को प्राप्ट हुआ लाभांस ग्याद कीजिए दोस्तों देख लिए कि सीता, गीता और ये रीता तो अब क्या करेंगे ये देख लिए दोस्तों 4,000 इसके, 4,000 इसके कैंचल हो गए तो इनका जो फाइनली अनपात आया 2,000, 5,000, 4 आ गया हमारा 12,100 के, तो एक बराबर निकालें, 11,99, 11,99, एक बराबर 11,100 के आ जाएगा तो हमको बताना क्या है, रीता का हिस्सा बताना है, तो रीता बराबर ये 4 थी, तो ग्यारा 44, यानि कि आपसर नमबर देखें, तो कौन सा राइट हो जाएगा, यहाँ पे हमारा C के साथ एक क्वेशन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा 33 नमबर क्वेशन देखेंगे, 33 नमबर में कहा गया कि X, Y, X और Y ने एक ब्यावसाय आरम हिकिया X ने 8,000 रुपए का निवेश किया, Y ने 10,000 रुपए का निवेश किया, 6 महीने बाद जिड भी 6,000 रुपए के निवेश के साथ उस ब्यावसाय में सामिल हो गया यदि तीन वरसों में 9,660 रुपए का लाव होता है, तो जिड का हिस्सा ग्याद कीजिए अच्छा कुश्चन है, देख लेते हैं, यहाँ पे दोस्तों X है, यहाँ पे Y है और यहाँ पे यह जिड है X जो लगाता है दोस्तों 8,000 रुपए लगाता है, हमने 8,000 रुपए लगा दिया, वो भी 3 साल की बात कहीं कहीं है, तो यह पूरा-पूरा 3 साल कहीं लगा के रखा है और फिर वाई जो है दस जार रुपिया लगाता है तो ये दस जार रुपिया ये भी पुरा-पुरा तीन साल के लिए लगा के रखता है लेकिन जट जो है वो छह महिने बाद ब्यापार में सामिल होता है जब छह महिने बाद ब्यापार में सामिल होगा तो कहीं न कहीं तीन स में लिखा तो इसको भी एर में ही कनवर्ड करके लिखेंगे अगर दोस्तों यहां पे आप मन्थ में लिखेंगे तो इसको भी आप मन्थ में लिख सकते हैं तो यह बात थी तो अब क्या करेंगे दोस्तों देख लिए तीन यह 3-0 और यह 3-0 चैंसल हो गया आठ त्रिक हो गया 24 दस तेहीं हो गया 30 और फिर यहां पर हो जाएगा 55,500 डैर सो का 0.0 यह 0.0 लगा देंगे तो यह 0.0 से काम खतम अब दोस्तों देख लीजेगा अभी और एक किसी से कटेगा प्लिपल कटेगा तीन से कट जाएगा तीन अठे चौबिस तीन दहम तीस तीन पचे पंद्रा फाइनली जो अनुपात आ गया हमारा आठ अनुपात दस अनुपात पाँच आ गया हमको बताना है टोटल लाब कितना हो रहा है 9,660 रुपाय का लाब में जड का हिस्सा बताना है तो दस आठ अठारा दो बीस तीन तीस तो यह तैस बराबर हो जाएगा 9,660 के तो एक बराबर हो जाएगा दो तेश तेश से इसको जब हम कट करेंगे दोस्तों तो बीस तेश आठ बी चौक असी असी और तीन चौक बारा तेश चौक बानबे तेश चौक बानबे दोस्तों यहाँ पर चार बार गया बानबे में हम चार और जोड़ेंगे तो 46 हो जाएगा तो तेश दूना च्छेलिस चार सो बीस आ गया जब दोस्तों एक बराबर चार सो बीस आ गया हमको निकालना किसका हिस्सा है दोस्तों यह पर Z का, तो Z हमारा gì हैं, 5 तो 5 का हम इसमें multiply करेंगे, 42 का जब आदा करेंगे तो 21 हो जाएगा और यहाँ पर 5 में 1 का, multiply करेंगी, तो यह इतना हो जाएगा, यहनि कि 21 हो गया, 21 हा यह आया हिस्धा है, आपसा नंबर देखें तो यहां पर हमारा B के साथ यह क्वेशन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा 33 के बाद अगला क्वेशन देखेंगे 34 नंबर और 34 नंबर क्वेशन में दिया गया है कि एक भागेदारी फर्म में टेजल की हिस्सेदारी 40% है असांक की हिस्सेदारी 60% है और सतन यहां पर यहां पर यह बात बताई गई है कुल मिलाके हमको यह बात बताना है कि एक भागेदारी फर्म में टेजल की हिस्सेदारी 40% है असांक की हिस्सेदारी 60% है आउस्तन यहीं टेजल वार्षिक तवर पर 10,00,00 रुपय कमाता है टेजल का यहां पे दोस्तों देख लिएगा 40% बराबर वो कितना कमाता है 10,00,00 कमाता है ठीक है 21,21,1000,1000,000,00 और यह 10,00,00 40% बराबर 10,00,00 कमाता है तो अगर हम देखें तो 1% बराबर कितना कमाएगा तो यह 10,00,00,00 बटे कितना हो जाएगा 40,00, हमको 60% आउस्तन असांग का निकालना है असांग का तो यहां पे हम क्या करेंगे 60 का मल्टिप्लाई कर देंगे दोनों पच्छों में तो यह बन जाएगा दोस्तों हमारा 60% बराबर बन जाएगा यह 0,00 से यह 0,00 हमने कैंसल कर दिया और इसको अगर कट करेंगे तो 4,25 हम 100 हो जाएगा तो 25 बना कर कि यह 4,00 यह 25,6,5,100 पहले कर लिए 25,6,5,100 रख लिया और यह जो 4,00 बच रहे हैं तो यह 4,00 हम और बना देंगे तो 21,21,1000,10,000,10,000 तो यह 15,00,000 रुपए का इसको क्या हो जाएगा मतलब असान को जो होगा 15,00,000 रुपए अरजित करेगा यानि कि आपसर नमबर देखें तो D के साथ यह कुशन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला कोशन देखेंगे 34 के बाद 35 नमबर और 35 नमबर कोशन में कहा गया कि पूरुवा ने किसी उद्यम में 7 महा के लिए 8,000 रुपए का निवेश किया ठीक है और दुर्बा ने आठ महीने के लिए 7,000 रुपए का निवेश किया उनके दौरा प्राप्लाभ का अनपाथ क्या होगा दोनों के दूस्तों अनपाथ 7,56, 56,56, 56,000 बन जाएंगे तो कर जाएंगे दोस्तों तो एक अनपाथ एक आजाएगा आपसन नंबर हमारा है यहाँ पर 25 का C के साथ क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा कैसा आप देख लीजेगा पूर्बा हमें P बना लिया और फिर क्या है दुर्बा हमें D बना लिया तो पूर्बा जो है 8,000 रुपए का निवेश करती है वो भी कितने महीनों के लिए 7 महीने के लिए दुर्बा जो है 8 महीने के लिए 7,000 रुपिया निवेश करती है अब अगर देखें दोस्तों तो यह 7,8,56,000 हो गया और यह भी हो गया 8,56,000 यह भी हो गया तो 56,000 से 56,000 हमारा कड़ गया एक अनुपात एक आ गया यही हमारा इनका अनुपात बताना था तो यहने कि आपसर नमर 35 का C के साथ यह कोईशन क्या हो गया बिल्कुल राइट हो गया मौकिक कोईशन था नेश्ट कोईशन देखेंगे हम लोग और अगला कोईशन यहाँ पे दिया गया है कि A और B करमसा 12,000 और 6,000 रुपाय का निवेश कर साज़ेदारी में एक बिजनेस सुरू करते हैं आठ महीने बाद 15,000 रुपाय के पूंजी के साथ C भी बिजनेस में सामिल या जुड जाता है दो वर्स बाद 33,600 के लाग में C का भाग कितना होगा दोस्तों देख लीजिएगा A है B है और C है तीन बिखती है A जो है पहले 12,000 रुपाय लगाता है A को हमने यहाँ पे 12,000 रुपाय लगाने दिया वो भी कितने दिनों के लिए लगाता है आ गया जाओ C C जो है ब्यापार में 8 महीने बाद सामिल होता है 15,000 रुपाय लगा कर गए 15,000 रुपाय लगा के सामिल होता है 8 महीने बाद 24 महीने में जब 8 महीने कम कर देंगे तो हमारा कितना बचेगा 10, 4, 14, 16 महीने बचेगा 16 महिने के लिए सामिल था अब अगर दोस्तों इसको हम कट करें देखिए 8, 2, 16 8, 3, 24 8, 3, 24 ठीक है दोस्तों अब 3, 0, ये 3, 0, ये 3, 0, ये हमने कैंसिल कर दिया ठीक है अब और अगर देखें तो और अगर हम कट करते हैं इसको तो ये 3 ये 3 और ये 3, 15 ये कट गया अब देख लेते हैं यहाँ पर तो हमारा 12 बचा और यहाँ पर हमारा बचा 6 बचा और यहाँ पर 5 और दो बचा यानि की 10 बचा ठीक है और तो कुछ बच नहीं रहा है ठीक है अब इसको और हम कट करते हैं तो 2 से 2, 16, 12 दो पंचे दस यानि कि फाइनली जो इनका अनुपात आ गया है छह अनुपात तीन अनुपात पांच आ गया दो वर्स के बाद टोटल 33,600 का लाब होता है तो पांच तीन आठ आठ चाउदा या छह तीन नौ नौ पांच चाउदा तो यह चाउदा बराबर हो जाएगा हमारा 33,600 के तो एक बराबर आ जाएगा चयदा दूने 28 हो जाएगा 28 के बाद हमारा पांच बचा 96 हो गया 14, 40 चौको 56 और यह हो गया हमारा 00 तो एक बराबर हमारा 24, 24,00 के तो c का मान निकालना तो c का हमारा कितना आया है पांच तो जब हमßenश का मान निकालेंगे दोस्तों और 9 Les multiply करेंगे 5 के धर्वी multiply करेंगे तो 5 हमारा क्या बन गए यानि कि C बना है तो यह हमारा 24 पंचे यानि कि 12 आ गया और एक जिरिस के दो जिरो उसके यानि कि 12 हजार हमारे इस question क्या बन जाएगा right answer यानि कि आप से number देखें तो हमारे WhatsApp और Telegram रूप से जुड़ सकते हैं दोस्तों आपको बता दूँ कि हमारे इसी वीडियो की description में हमारे WhatsApp और Telegram रूप लिंक मिल जाएगा जहां से आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं और दोस्तों आप यह सारे question का हाल साइट पर भी वहां पर प्राप्त कर सकते हैं और दोस्तों यदि आपको यह video और यह स्रीच प्रसंद आए तो आप मारे वीडियो को लाइक करिएगा अपने दोस्तों जादर जादर करिएगा और दोस्तों यदि आप चैनल जाएगा और तीन जीरो हमारे वैसे ही बन जाएगे तीस जार तीस जार कड़ गया एक अनपात एक आ गया फाइनली देखें तो 37 का D के साथ ये कोश्ट क्या हो जाएगा बिलकुल राइट हो जाएगा अगला कोश्ट देखेंगे 38 नंबर और 38 नंबर कोश्ट में दिया गया है कहा गया है कि P और Q क्रमसा 1400 रुपया और 1800 रुपया के निवेश के साथ एक साज़ेदारी में प्रिवेस करते हैं वे लाभ में उनके हिस्सों का अंतर 47 हो 47 है तो कुल लाब ग्याद कीजिए तो कुल लाब कितना होगा ठीक है तो यहां पे कहा गया है कि निवेज के साथ एक साथ धारिम प्रवेश करते है वे लाब के आधे हिस्से को बेवसाय के संचालन के लिए रखते है और सेज हिस्से को अपने निवेज के अनुपात में बांट लेते है यदि लाब में उनके हिस्सों का अंतर 47 है तो कुल लाब ग्याद कीजिए तो यहां पे देख लिजिए गए यह पी दिया है और यह क्यू दिया गया है तो पी क्यू पी हमारा दिया गया и 11000 कैनल ऐसाफ उन्पात ने क्लिए ठीक य।- इनके जो निवेष करने के बाद वे जो लाव एनका Alm сов निवष के ने का bloody पूंतभ है पत्यम श्छाइए को संचलनु लिया जाता है तो माना अगर हम यहां पर मान लेते हैं माना टोटल लाब कितना होगा माना टोटल लाब हमारा एक्स रुपिया कितना है दोस्तों एक्स रुपिया तो एक्स रुपिया में एक्स बटे दो तो यह संचालन के लिए बचा लिया इस किस के लिए बचा लिया संच समचालन के लिए बचाया समचालन के लिए बचा ठीक अब बचा दोस्तों जो हमारा आधा बचा हमारा तो जो ये आधा बचाया तो ये आधा को क्या करेगा ये अपने इस अनुपात में बाट देगा यानि कि जो एकस बटे दो निकल गया और एकस बटे दो ही बचा है तो ज से बटवारा करेंगे यह जो सेवन में हम एकस बटे दो का बटवारा कर देंगे यह हो गया और ऐसे ही नाइन में करेंगे नाइन में भी हम एकस बटे दो का बटवारा करेंगे ठीक है यह कर दिया हमने तो क्या कह रहा है कोईशन में करा बटवारा करने के बाद इनको क्या कर का 9X बटे 2 बराबर अंतर कितना हो जाता 47 तो 47 कर दिया तो 9 से 2 घटाएंगे तो यहां पे हमारा आ जाएगा या फिर दोस्तों आप ऐसा करें जो बड़ा हो उसको इससे घटा लीजिएगा इसको पहले 9 रख लीजिएगा इधर 9 रख लीजिएगा इसको आप 7 रख तो यह 2 aos 2 कट जाएगा तो एक्स बराबर आ जाएगा हमारा 47 हमको निकालना क्या था तो PowerPoint लाख घाद किजिए कुल लाख हमारा दोस्तों देखे लिए यह 9 I 10 16 16 डोला ठोटल लाभ हमारा कितना हो रहा है यहांपे अ थो एक्स का मतलब कितना निकला दोर से तालिस इस में हम दोस्तों 16 का मल्टिप्लाइ कर देंगे तो 16 सत्य 112 की 2 हो जाएगा 16 कितना हो गया हमारा 112 112 की 2 जब 112 की हमारा 2 हो जाएगा तो finally हमारा कितना आ जाएगा यहां पे 16 सत्य 112 हांसिल लगा 11 16 64 64 11 जोड़ेंगे तो 65 65 10 75 यानि कि 752 बन जाएगा 752 हमारा आपसन नमबर A पे मैच हो रहा है इसलिए दोस्तों 38 का देखें तो हमारा A के साथ एक कुशन क्या हो जाएगा बिलकुल राइट हो जाएगा 38 के बाद दोस्तों मारा 49 नमबर कोशन दिया गया कहा गया कि A, B और C ने 2 अनपाद, 3 अनपाद, 5 के अनपाद में पूंजी का निवेज किया उनके निवेज के समय का अनपाद, 4 अनपाद, 5 अनपाद, 6 तो तीनों का लाभ का अनपाद गया तीजिए कितना अच्छा कोशन है, यहां पर देख लीजिए का A, B और C, इनके जो पूंजी के अनपाद जो दिया गया है, 2, 3 दिया गया है, दोस्तों, 2, 3 और यहां पर 5 और नो पात गाहे चार तो इसमें 4 का मॐल्टिप्लाई इसमें 5 का मॐल्टिप्लाई , इसमें 6 का मॐल्टिप्लाई , अब दुस्तों क्या करेंगे , 4 CTN8 हो जाएगा , 5 TCN 15 हो जाएगा , 6 TCN 30 हो जाएगा , अब अगर एक क差不多 रहा हो knapp कर दीचेum सांट after 35 . 38 35 हमारा आपसर नंबर मिल रहा है दोस्तों C तो 49 का C के साथ ये कुशिन क्या हो जाएगा राइट और अगला कुशिन देखेंगे 40 नंबर 40 नंबर कुशिन में दिया गया है कि उर्मी और लोकेस ने क्रमसा 11,250 और 13,125 रुपए के निवेस के साथ साजिदारी सुरू की लेकि 12 महीनों के लाब को दोनों किस अनुपात में बाटेंगे ये बात बतानी है तो ठीक है दोस्तों यहाँ पर करते क्या है सबसे पहले और और से दोस्तों क्या दिया गया है लोकेस यू से हो गया और ल से हो गया लोकेस उर्मी जो है 11,250 रुपए 12 महीने के लिए निवेस करत लेकिन कुछ वित्ती संकट के कारण आठ महीने बाद वो अपना पूरा पूंजी निकाल लेते हैं तो आठ महीने बाद निकालते हैं तो कहीं न कहीं दोस्तों तो आठ महीने तक तो उनकी पूंजी लगी ही थी तो आठ महीने तक लगी थी तो हम आठ केस में मल्टिप्लाई क कर देंगे ठीक है अब इसको brew करेंगे दोस्तों तो यही जो क्रने पर आए गा वह ही उनके लाखकान पाथ हो जाएगा देख लेते हैं चार दूना ँए अठ च्यार थे ढांब अगर इसको हम 25 से कट कर दें तो 25 से अगर इसको कट करेंगे तो 25 चोब को कट करेंगे तो 25 पंचे 125 बचा 6 अब 25 हम 6 तो पचीश दूना पचास 25 पचीश हम 120 यह हो गया multiply 2 कर देंगे अब इतना हो गया दोस्तों अब देखिए क्या और हमारा कटेगा अगर और कट रहा हो तो और इसको कट करते हैं तो अभी यह हमारा और कट जाएगा पांच से अभी दोस्तों हमारा और किस से कटेगा हमारा पांच से कटेगा तो इसको हम पांच से भी और कट करते हैं तो जब इसको हम 5 से और कट करेंगे दोस्तों तो यह हमारा 5 945 जीरो और यहां पे 3 595 पांच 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 जीरो जीरो पनपचा पचीश मुल्टिप्लाई दो अभी 2 से हमारा यह कट जाएगा 45 बाविल 2 45 से हम 90 और यहां पे 3 और यहां पे 105 खुल मिलाके आ गया 45 बाविल 3 और अनुपाथ 105 फिर इसको पांच से कट करेंगे तो 5 9 45 बाविल 3 और यहां पे 5 दूना 10 5 एक अननम 5 अब यह 3 से कट जाएगा 3 सत्य 21 तो कुल मिलाके 9 अनुपाथ 7 बन गया यही हमारे इस कुशन का क्या बन जाएगा राइट एंसर यानि कि देखें तो 40 का जो हमारा राइट बन जाएगा दोस्तों यानि कि 9 अनुपाथ 7 यानि 9 का B के साथ यह कुशन क्या हो जाएगा हमारा बिलकुल राइट हो जाएगा अगला कुशन देखेंगे हम लोग 41 नमबर कुशन पे दिया गया है तरुन दोस्तों इस कुशन में दिया गया है तरुन और तपन ने करमसा 13,000 और 19,500 के निवेज के साथ साज़ेदारिज की सुरुआत की लेकिन कुछ वित्ती आपात इस्तित के करण तपन को 8 महाबाद के अपना निवेज वापस लेना पड़ा पहले 12 महीने का लाब दोनों में किस अनफार्ट में साज़ा किया जाएगा या किया जाना है तो पहले दोस्तों ये 13,000 हमने 13,000 लगा दिया फिर ये 19,500, 19,500 लिग दिया तो ये तो 8 महीने के लिए था और ये दोस्तों 12 महीने के लि और यह हमारा चार दूना 8 हो गया फिर अगर देखें तो और हमारा किस से कट जाएगा दोस्तों तो यह अगर 2 से हम इसको कट करें 130 को तो यह आजाएगा 2 छंग 12 और 2 पंचे 10 65 आगया और यहाँ पे हमारा 195 बच रहा है ठीक है अब अगर इसको 3 से कट करें 3 से कट किया तो यहाँ पे आजाएगा तिछंग 18 और 1 तीन पचे 15 अब दोस्तों यह 65 इधरे बन गया 65 इधरी बन गया तो एक अनुपात एक यानि कि देखा जाए तो आपसन हमारा यहाँ पे सी के साथ यह कुशन क्या हो जाएगा बिलकुल राइट हो जाएगा अगला कुशन देखेंग पहले 12 मास का लाब दोनों में से किसन पात में बाटा जाएगा सारे कुशन अभी तक है से हम लोग करते चले आ रहे हैं तो यहाँ पे पहले इसने लगाया 10,000 रुपया फिर उसके बाद इस अगले ने लगाया 15,000 रुपया यह 8 महिने के लिए और यह 12 महिने के लिए अब अब दोस्तों यह 3-0 यह 3-0 कैंसल हो जाएंगे अब देखें तो यह 3-12 और यह 3-15 यह हो गया मल्टिप्लाई यहाँ पे 8 बचा और मल्टिप्लाई यहाँ पे हमारा 10 बचा तो पांच दूना 10 यह हो गया चार दूना आठ चार दूना आठ यानि कि 8 अनपात आठ यह भी बन गया नहीं की आपसल नंपर देखें तो C के साथ ये भी कोउशन क्या हो जाएगा बिल्कुल रइट हो जाएगा 42 के बार अगर हम 43 नंपर कॉशन देखें तो 43 समार कॉशन में हमारा दिया गया है कहां गया कि सुमन साच्छी तथा मयंग एक साची दारी करते हैं सुमन स साच्छी से पांच गुना और साच्छी मयंग के निवेश का तीन बटे पांच भाग निवेश करती है वर्स के अंत में कुल लाब 23,000 रुपए अरजित हुआ साच्छी का भाग कितना होगा ठीक है दोस्तों यहाँ पर देख लीजेगा सुमन साच्छी मयंग ये तीन लोग ह सुमन जो है साच्छी से पांच गुना तो सुमन जो है दोस्तों साच्छी से पांच गुना साच्छी मयंग के निवेश का तीन बटे पांच भाग निवेश करती है वर्स के अंत में क्या करना है दोस्तों यहाँ पर वर्स के अंत में कुल लाब 23,000 रुपए अरजित हुआ साच्छी का भाग तो सुमन जो है साच्छी साच्छी से पांच गुना यह जो सुमन है यहाँ पे माल लिजे साच्छी हमने लिख दिया साच्छी का पांच गुना हमने यह कर दिया तो इकल गुला कि यहाँ पे आ जाएगा देख लिजेगा सुमन को हमने SU लिख दिया साच्छी को SA लिख दिया ठीक है पांच गुना तो ये पांच बटे 8 बन जाएगा फिर अगला पॉइंट कहा गया है साच्छी मयंग अब दोस्तों साच्छी मयंग का 3 बटे 5 है 3 बटे 5 कर दिया मयंग के निवेज का 3 बटे 5 है मयंग के निवेज का 3 बटे 5 है ठीक अब यहां से हम इनका रेश्यो निकाले सुमन और यहां पे साच्छी का अनपात 5 अनपात 1 है और फिर यहां पे यह साच्छी और यहां पे मयंग का अनपात 3 अनपात 5 है तो यहाँ पे यह हम सुमन, साच्छी, मयंग निकालेंगे तो पांटेंगे पंदरा, तीन एक अन्दम तीन, पांच एक अन्दम पांच यह आगया इनका रेशियो जब रेशियो आगये इनका तो हमको वर्ष के अन्दम में कुला तेश जरूपत, साच्छी का भाग हमको बताना है B के साथ एक कोईशन क्या हो जाएगा हमारा बिलकुल राइट हो जाएगा अगला कोईशन देखेंगे दोस्तों 43 के बाद 44 नमबर और 44 नमबर कोईशन हमारा जो दिया गया है यहां पे कहा गया है कि राजा ने 44 सुरुपए की पुझी के साथ सबजी का बेवसाय सुरू किया कुछ महीने के बाद रंगा 24 नमबर की पुझी के साथ इस बेवसाय में जुड़ गया 12 जार के कुल वार्सिक लाफ में से राजा का हिस्सा 800 है तो रंगा एक साजेदार के तौर पर इस बेवसाय में कब सामिल हुआ अच्छा कुशन है देखते हैं दोस्तों इसको यहां पे कहा गया है कि मतलब रंगा राजा ने 44 सो रुपए लगा करके एक ब्यापार में सामिल हुआ तो 44 सो रुपए लगाया और कितने दिनों के लिए 12 महीने के लिए सामिल हो गया ठीक है फिर आगे कहा गया है कि इसी में राजा हो गया फिर रंगा कहा गया है रंगा ने कुछ महीने के बाद रंगा 24 सो रुपए के पूंजी के साथ इस ब्रुपए में जुड़ गया कुछ महीने के बाद अभी हमको महीना नहीं पता है दोस्तों 24 सो रुपया इसने लगाया है लेकिन कुछ महीनों के बाद माल लेते हैं 12 में से एक्स महीने बाद इसने सामिल हुआ होगा ठीक है यह हो गया अब अगर यहां से अगर इनका हम अनुपात निकालें तो दोस्तों देख लीजिए यह 00 यह 00 कैंसल हो गये ठीक है अब यह 12 दोना 24 दो से यह 22 बार में और यहां पे बच्चा हमारा 12 माइनस X इनका अनुपात यह बन गया राजा और रंगा का राजा और रंगा का यह हो गया अब क्वेशन में क्या कहा गया है यह तो हमने अनुपात निकाल लिया यह कहा है कि 1200 के कुल वार्सिक लाब में से राजा का हिस्सा कितना है 800 है तो राजा का हिस्सा हमको पता हो गया 800 है रंगा एक साजे दोर के तावर पर इस ब्योसाय में कब सामिल रहा राजा का हिस्सा 800 है अटोटल लाब हमको हो रहा 1200 का अटोटल यह हो जाएगा हमारा बाइस प्लस बारा माइनस एकस इंटू हमको किसका निकालना है दोस्तों यहां पे हमको यहां पे निकालना है मतलब दोस्तों यहाँ पे इस कीश का यह राजा का यहरा दोस्तों यहांकर राजाय का निकालना है into required ratio अब देखिए राजा राजा का है हम को पता है राजा कौष रूपए मिलते हैं हेल्प का राजा और रंगा का टॉटल योग जन पाता है उनगा तो इसलिए राजा का वेलू 22 अब इसमें जब हखल करें बगां दोस्तों तो आप देख लीजिएगा तो यह आ जाएगा यहाँ पर 11 तो कुल मिला करके यह आ गया हमारा 11, 33 हो गया 33 बराबर यह 22 बराबर जोड़ेंगे तो 22, 24, 24, 10 34 माइनस X यह X इधार आएगा दोस्तों तो प्लस का X हो जाएगा 33 इधारा किस से घर जाएगा तो 1 बचेगा तो कुल मिला के X बराबर कितना आ गया हमारा X बराबर हमारा 1 आ गया तो इसका मतलब यह हुआ दोस्तों जब X बराबर 1 आ गया तो इसका मतलब यह राजा द्वारा बेवसाय सुरू करने के एक माह बाद रंगा सामिल हो गया यानि कि एक महीने बाद रगा उस ब्यवसाय में सामिल होता है मतलब राजा जब ब्युवसाय सुनु करता तो यानि कि ऐसा आपसन हमारा दिया गया है यहां पर माह लिढश दीजिएगा ये दिया गया। सी आपसन यानि कि देखें तो छवालिस का सी के साथ किवाइट किवाइब बिल्कुल रायट हो जाएगा वर्स समाप्त होने केosition के दो माहाबाद दो नहीं रहा है यह फिर राजा दोरा ब्यूसाय करने के दो माहाबाद नहीं कि दो धि इन हो और डे बाध इख सुरूं आए हाँ यह हो कि सूरज और विमल ने एक दूसाय सुरू किया उन्होंने एक वर्स में 84 सु रुपय लाग की रूप में कमाया वर्सके अंत में सूरज को उसके हिस्से के रूप में 45 रुपय की प्राप्त हुई उन्होंने उन्होंने एक वरस में 84 सो रुपिया का लाव प्राप्त किया जिसमें से सूरज को उसके लाव के हिस्से में से 45 रुपिया मिलते है सूरज को कितना रुपिया मिला दोस्तों 45 सो रुपिया मिलता है तो जब सूरज को 45 सो मिलेगा तो बीमल को कितना मिलेगा दोस्तों बीमल को अब तो आसानी से अब निकाल सकते हैं तो बीमल को लब कितना मिलेगा बीमल डोटल 84 रूपया का लब होता है 8445 गाइड़ टो डबल जरू से डबल जीलो आ जाएगा और इधर हो जाएगा हमारा 14 से 5 गटाएंगे 9 आ जाएगा इधर हमारा 7 से 4 तो हमारा पहले सूर्ज है तो सूरज के बालू रख देंगे 4500 रख देंगे 4900 डबल जीरो कट गए अब अगर यहां पे देखे तेरा यानि कि आपसे नमबर रेखें तो यहां पर हमारा क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा कि नमर कि एक लाख रुपाए निवेस किये कुछ महीनों के बाद सुहन ने चालिस रुपए लगा कर उसका साज़ेदार बन जाता है वर्ष के अंद में दोनों में कुल लाग तीन अंपाद में बाटा जाता है सुहन ने कितने महीने बाद बेवसाई में साज़ेदारी की सुरुआत की ये बात हमको यहां से बताना है ठीक है दोस्तों 46 नमबर हमारा है तो यहां पे हम ऐसा करते हैं कि मोहन ने कपड़ा बेवसाई में कितना रुपया लगाता है एक लाख रुपया लगाता है तो ठीक है हमने मोहन का एक लाख रुपया लगा दिया यह हो गया टोटल कितने जिरो बनेंगे कि कुछ महीनों बाद सामिल हो जाता है हमको नहीं पता कितने महीने बाद सामिल हो जाता है तो माना X महीने बाद सामिल हो जाएगा तो यह 12 से X कम हो जाएगा न दोस्तों तो यह 12 माइनस X महीने बाद सामिल हो गया ठीक है अब दोस्तों क्या करेंगे अब इनका लाब बता रखाे बाद में कि इनका जो लाब होता है वो 3 अनपात 1 के अनपात में लाब होता है तो दोस्तों देख लिजेगा 4 0 अगर हम यहां से कट कर दे 4 0 हम यहां से कट कर दे और यह 4, 59, 4 यह 4 3, 12 تو 10, 33 हो गया और यह बटे मान के इसको हम 12-1 लिख देंगे और इनका अनपाथ 3 अनपाथ 1 को हम 3 बटे 1 लिख देंगे क्रास मल्टिप्लाई करेंगे या पहले इसको कट कर देते हैं तो यहां पर आ जाएगा 10 तो यह बन जाएगा हमारा 12-1 बराबर बन जाएगा 10 ठीक है अब 10 धर आएगा 12 से घड जाएगा तो एकस बराबर आजाएगा 2 जब एकस बराबर 2 आगया हमको निकालना क्या था कितने महीने बाद बेऊसाय में साजिदारी की थी आपसन हमारा 46 का B के साथ क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा 46 के बाद दोस्तों 47 नमबर कोशिन अगर हम देखें तो 47 नमबर कोशिन हमारा दिया गया है कहा गया है कि तो दोस्ते मैं 47 कोशिन में कहा गया कि P और Q ने एक बिलसाए में 5 अनपाथ 13 के अनपाथ में निवेस किया Q ने 6 महिने बाद अपनी पूंजी निकाल ली यदि उन्हों ने अपना लाप 25 अनपा 26 के अनपात में साजा किया तो P की राज कितनी समय तक उपयोग की गई तो सबसे पहले यहाँ पर जो P कहा गया है दोस्तों तो मान लेते हैं कि यह हमारा पांच है यह हमारा कितने महने के लिए सामिल था यहाँ पर बात में करना पी की रास कितने समय के लिए साजा की गई तो मान लापmy की रास ही यहाँ पर X महिने के लिए उपयोग की गई उसके बात हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर बाद में कहा गया कि इनके इनका लाव 25 अनपा 26 है तो इसको हम लिख सकते हैं 5X बटे 13 छंग 78 तो हमने 78 रख दिया और यहाँ पर बराबर करके 25 बटे 26 तो दोस्तों लेख लिएगा ते छंग 78 तेरा दुनी 26 5 एक अनदम 5 पन पता है 25 तो यह हो गया अब अगर इनको और हम कट करें तो यह आजाएगा हमारा दोस्तों अभी स्कोर कट कर देंगे तीन आजाएगा तो X बराबर आजाएगा तीन पर चे 15 जब X बराबर 15 आगया तो 15 महीने हमारे इस कुशिन क्या हो जाएगा तो 47 का B के साथ एक कुशिन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा अब लाग कुशिन देखेंगा 48 नमबर और 48 नमबर कुशिन में कहा रहा है कि A और B क्रमसा 50 जा और 60 जार का निवेश करके एक साज़ेदारी में प्रेश करते हैं X महीने के बाद C भी इसमें 70,000 रुपे निवेश करके उनके साथ जुड़ जाता है वर्स के अंत में X महीने पहले B इस साज़ेदारी से निकल जाता है यदि वे 20 अनपात, 18 अनपात, 21 के अनपात में लाब साज़ा करते हैं तो X का मान ग्याद कीजिए अच्छा कोईशन है दोस्तों, इसमें देख लेते हैं यहां पर सबसे पहले ऐसा कहा गया है कि A जो है A, B, ये ये A है, ये B है और ये आगे जाके C है A जो है 50,000 रुपे लगाता है हमने 50,000 रुपे लिख दिया ये 50,000 रुपे लगाता तो है कितने दियों के लिए लगाता है अब जो B है, B NGOs 34,000 रुपे लगाता है लेकिन एक बाद कही गई है कि X महीने पहले B इस साचे दारी से निकल जाता है 60,000 रुपे तो B ने लगा ये यनि ये लगा दी है 60,000 लेकिन X महीने बाद B भी निकल जाता है तो जब X महीने बाद B निकल जाएगा दोस्तों तो यानि कि हम क्या करेंगे 12 से X को माइनस कर देंगे फिर ऐसे ही दोस्तों C, C कितना 70,000 रुपे लगाता है C 70,000 रुपे लगा करके ब्यापार में सामिल होता है लेकिन ये क्या करता है ये कितने महीने बाद 70,000 रुपे निकल जाएगा X महीने के बाद C भी 70,000 रुपे निकल जाएगा तो ये 12 वाइनस X X महीने बाद सामिल हो जाता है ठीक है अब क्या करेंगे अब इसको अगर हल करें तो दोस्तों देख लीजिएगा 4-0 इसके 4-0 इसके 4-0 इसके हमने cancel कर दिया ठीक है न अब यहाँ पे जो बचा हमारा 12-5-60 तो यहाँ पे हमारा 12-5-60 बचा यहाँ पे हमारा बच जाएगा दोस्तों कितना बच जाएगा यह बच जाएगा यहाँ पे अनुपात 6 ब्रिकेट में 12-x और यहाँ पे बचेगा हमारा 7 12-x इतना बच जाएगा अब हम क्या तरहेंगे दोस्तों हमको बताया गया है हमको x का मान निकालना है इनका अनुपात बताया गया है 20 अनुपात 18 अनुपात 21 तो कोई भी आप 2 value ले लिजिएगा और उनका वही अनुपात भी ले लिजिएगा और x का मान निकाल लिजिएगा हम देखते हैं यहाँ पे हमने a और b को लिया जब a को ले लेंगे तो 60 अब b का value कितना है यहाँ पे 6 यहाँ पे 12-x और इनका अनुपात जो दोस्तों दिया गया है हमारा 20 बटे कितना हो जाएगा 18 अब दोस्तों देख लिजिएगा यह 0 से यह 0 कट जाएगा और यह 2 से हमारा यह 3 बार में कट जाएगा नहीं 2 से हमने इसको 9 बार में काट दिया यह 6 से हमने 6 को काट दिया तो अब क्या करेंगे दोस्तों हमारा यहां से जिब cross multiply करेंगे तो इधर आ जाएगा हमारा 9 और यहां पे आ जाएगा 12-X तो यह जो हमारा X इधर आएगा तो plus का X हो जाएगा 9 इधर आएगा तो 12 से 9 घटा देंगे तो 3 आ जाएगा finally हमारा X का मान कितना आ गया है दोस्तों 3 यानि कि देखा जाए तो आपसन नंबर हमारा 48 का D के साथ यह कुशन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट हो जाएगा 9 चास नंबर देखेंगे और 9 चास नंबर कुशन में हमारा दिया गया है कहा गया है कि रामदास ने एक कास्मेटिक ब्योसाय में 90,000 रुपए का निवेज किया कुछ महीने के बाद स्यामदास ने 30,000 रुपए लगा कर ब्यापार में साचीदार हो गया वर्स के अंट में कुल लाब 4 अंपात एक के अंपात में उन दोनों में विभाजित किया गया था स्यामदास ब्यापार में कितने महीने बाद सामिल हुआ कितना अच्छा कोइशन है अभी स्टैब के कोईशन आप लोग साल कर लिए हैं रामदास और स्यामदास दो बैक्ति हैं ।र इससे ये स्यामदास हो गया रामदास 90,000 रुपया लगाता है तो हमने 90,000 रुपया रामदास के लगा दिया वो भी कितने दिनों के लिए एक साल के लिए निए 12 महीनों के लिए स्यामदास क्या करते हैं 30,000 रुपया लगाते हैं और वो भी 30,000 रुपे कितने दिनों के लिए लगाते हैं दोस्तों यानि कि कुछ समय बाद हमको समय नहीं मालूम तो 12 माइनस X कर देंगे अब दोस्तों अब बाद में इनका अनपाद दिया गया तो 4 जीरो से ये 4 जीटो हमारा कट गया 3 से अगर इसको कट करेंगे तो ये 3 बार में कट जाएगा तो 12 तेही 36 आ गया और यहां पे अनपाद 12 माइनस X हो गया अब हमको क्या निकालना है इनका अनपाद दिया गया है तो कितने महीने बाद सामिल हुआ तो ये हम लिए लिख लेंगे 36 बटे ये 12 माइनस X बराबर हो जाएगा 4 बटे 1 तो 4 नहीं दोस्तों 36 तो क्रास मल्टिप्लाई करेंगे तो 12 माइनस X बराबर 9 तो दोस्तों ये X को हम उधर ले जाएगे 9 को उधर लाएगे तो 3 और X यानि कि X का वैल हुआ गया 3 तो 3 महीनों बाद सामिल हो जाएगा कौन यहाँ पे सियाम 10 ब्यापार में 3 महीने बाद सामिल होगा तो दोस्तों ये आज का हमारा अंतिम कोशन था इस प्रकार से दोस्तों हमारा ये चैप्टर आज यहीं से किनिस हो रहा है पार्टनर्शिप का तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये सारे कुशन बहुत ही अच्छी तरीके समझ में आये होंगे और दोस्तों यदि आपको ये वीडियो रिसीज हमारी पसंद आए तो आप मारी वीडियो को लाइक करिएगा आपको ये जाहिन